Hello students, welcome to Padhle NEET. Padhle NEET पे सभी बच्चों का स्वागत है। बच्चा पार्टी, मैं आपका टीचर सलमान अनवर खान हूं। तो बच्चों हम कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं बच्चों plant kingdom. बच्चे ये आपका लेक्चर नंबर टू होने जा रहा है जिसके अंदर में अब हम शुरुआत करेंगे। ठीक है, आपने पहले लेक्चर में क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ा था, तो एक बार फटाफट से उसका प्रीव्यू देख लेते हैं हमने क्या पढ़ा था।
Taxonomy without phylogeny is just like bone without flesh. ठीक है, टेक्सोनॉमी के बिना फाइलोजेनी, ठीक है, taxonomy without phylogeny is just like bone without flesh. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट था ये। फाइलोजेनेटिक्स के बारे में बच्चों मैंने पहले भी आपको बता रखा है, ये क्या होता है, एवोल्यूशनरी स्टडीज। ठीक है, फाइलोजेनेटिक्स के बारे में हमने पहले भी बात किया है, इसके अंदर भी हम क्या कंसिडर करते हैं, एवोल्यूशनरी स्टडीज के बारे में हम क्या करते हैं बच्चों, कंसिडरेशन करते हैं। तो plant kingdom को हमने दो सब डिवीजन में, दो सब किंगडम में डिवाइड किए, क्रिप्टोगैमी एंड फेनेरोगैमी। क्रिप्टोगैमी में क्या होते हैं, they have embedded sex organ, मतलब इनके सेक्स ऑर्गन अंदर की तरफ छुपे हुए हैं, इनके पास कोई भी सीड एंड फ्लावर का फॉर्मेशन नहीं होता। लोकोमोशन के अनुसार उन्होंने ऑर्गेनिज्म को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। पहला जो मूव ना कर सके, जो कि परफॉर्म ना कर सके लोकोमोशन, दूसरा क्या कर सके बच्चों, जो लोकोमोशन कर सके।
तो बच्चों इस लेक्चर के अंदर में हम क्या पढ़ेंगे बच्चों, हम algae के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, हम थैलोफाइटा के बारे में पढ़ेंगे। तो हमने क्या बात की थी कि plant kingdom में दो पार्ट्स होते हैं, को आपके क्रिप्टोगैम्स एंड फेनेरोगेमिया। ठीक है, क्रिप्टोगेमिया एंड फेनेरोगेमिया। क्रिप्टोगेमिया में क्या होता है बच्चे, we have Thallophyta, we have Bryophyta as well as we have Pteridophyta. ठीक है, फिर आपका क्या आता है, जिम्नोस्पर्म एंड एंजियोस्पर्म। तो हमें इन सब के बारे में पढ़ना है। तो सबसे पहले हम किसके बारे में शुरुआत करेंगे बच्चों, आपके algae के बारे में। ठीक है, in today's lecture we are going to start with algae. ठीक है, हम algae से क्या करेंगे बच्चों, शुरुआत करेंगे, जिसको हम डिवीजन थैलोफाइटा के अंदर में रखते हैं। So we are going to start with Thallophyta. ठीक है, हम थैलोफाइटा से शुरुआत करने जाते हैं। तो ये थैलोफाइटा किसमें रखा जाता है बच्चों, ये आपका डिवीजन, मतलब ये आपको क्या रिप्रेजेंट करता है, थैलोफाइटा रिप्रेजेंट्स algae. ये क्या रिप्रेजेंट करता है बच्चों, Thallophyta, they are going to represent algae. ये किसको रिप्रेजेंट करता है बच्चों, algae को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, इसके अंदर में सारे एल्गेज आते हैं, इसके अंदर में सारे के सारे algae इसके अंदर में है। अब algae की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स पॉइंट होती हैं बच्चों, कुछ आपके मेन फीचर होते हैं कि पहले क्या होता है बच्चे, इनकी जो बॉडी होती है, जो इनकी बॉडी होती है वो कैसे होती है, मतलब इट इज नॉट डिफरेंशिएटेड. ठीक है, इनकी जो बॉडी है, जो इनकी बॉडी होती है बच्चों, is not differentiated, body is not, या हम कह सकते हैं बॉडी इज थैलस। थैलस का मतलब क्या है बच्चे, इनकी बॉडी कैसी है, नॉन डिफरेंशिएटेड। नॉन डिफरेंशिएटेड का मतलब क्या है बच्चे, आपके इसके अंदर में रूट स्टेम एंड लीफ नहीं। ठीक है, थैलस का मतलब क्या होता है बच्चे, इसके अंदर में रूट स्टेम एंड लीफ क्या है बच्चों, एब्सेंट हो। थैलस मींस जिसके अंदर में रूट स्टेम एंड लीफ ना हो, और इनको हम नॉन कॉर्मोफाइट्स भी बुलाते हैं। ठीक है, we call them as non cormophytes also, इनको हम नॉन कॉर्मोफाइट्स भी बुलाते हैं।
ठीक है, we call them as non cormophytes. ठीक है, इसको हम नॉन कॉर्मोफाइट्स भी बुलाते हैं। और ये कैसे होते हैं बच्चों? क्लोरोफिल बियरिंग है। ठीक है, इनके अंदर में क्या होता है बच्चे? ये क्लोरोफिल होता है इनके अंदर में। ठीक है, दे हैव क्लोरोफिल प्रेजेंट, इनके पास क्लोरोफिल या हम कह सकते हैं क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है, क्लोरोफिल बियरिंग होते हैं ये सारे के सारे। ठीक है, अब हम क्या जानेंगे, ये एक particular set of characteristic points है जो कि एक थैलोफाइटा के अंदर में होना ही चाहिए कि बॉडी कैसी होगी, थैलस होगी मतलब नॉन डिफरेंशिएटेड मतलब नॉन कॉर्मोफाइट्स, एंड ये कैसे होंगे, क्लोरोफिल बियरिंग। अब हम क्या जानेंगे बच्चों, इसके कुछ जनरल फीचर्स। देखो जनरल फीचर्स एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर्स होते हैं ताकि हम इसके डिफरेंशिएशन कर सकें। ठीक है, तो we are going to start with general features now कि इनके अंदर में कौन-कौन से जनरल फीचर्स प्रेजेंट हैं। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है ये, इससे आपको क्या पता चल जाएगा बच्चों, इस चैप्टर का पूरा का पूरा ओवरव्यू पता चल जाएगा कि अच्छा इस algae के अंदर में ये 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 जनरल फीचर्स, कभी भी अगर आपके स्कूल एग्जाम में पूछा जाए तो आपको फटाक से क्या हो जाएगा बच्चों, इसके पॉइंट्स याद हो जाने चाहिए और ये लिख देने चाहिए। तो हम पॉइंट वाइज लिखेंगे 1 2 3 4 5 करके। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है बच्चे, इनका हैबिटेट। हैबिटेट बोले तो कहां पे पाए जाते हैं। हैबिटेट का मतलब क्या होता है बच्चों, वेयर दे आर फाउंड, कहां पे पाए जाते हैं। तो बच्चे ये जो हैबिटेट है इनका, ये दोनों जगह पाए जा सकते हैं। ठीक है, it can be found in both the places. ठीक है, ये आपके एक्वेटिक हो सकते हैं, ये कैसे हो सकते हैं बच्चों, एक्वेटिक, या कैसे हो सकते हैं बच्चे, टेरेस्ट्रियल। एक्वेटिक का मतलब पानी में पाया जाए, टेरेस्ट्रियल मतलब जमीन पे पाया जाए। मेनली ये कैसे होते हैं बच्चे, they are aquatic in nature. Mainly कैसे हैं बच्चे, ये हमेशा हमेशा कैसे होते हैं बच्चे, एक्वेटिक होते हैं बच्चों नेचर में। ठीक है, ये मेनली कैसे हैं बच्चे, एक्वेटिक होते हैं नेचर में। सेकंड पॉइंट क्या है बच्चे, इनका reserve food. The second point is reserve food. <coughs> तो इनका रिजर्व फूड क्या होता है बच्चे, स्टार्च। रिजर्व फूड मतलब अपने खाना किस फॉर्म में स्टोर करके रखते हैं। ठीक है, तो algae अपना खाना किस फॉर्म में स्टोर करके रखते हैं बच्चे, ये अपना खाना स्टार्च के फॉर्म में स्टोर करते हैं। ठीक है, algae स्टोर देयर फूड, इनका रिजर्व फूड क्या होता है बच्चे, स्टार्च होता है इनका रिजर्व फूड। ठीक है, their reserve food is starch. अब मैं इसके तीसरे पॉइंट के बारे में बात करूंगा। तीसरा पॉइंट होगा बच्चे इनका न्यूट्रिशन, मतलब ये खाना कैसा है इनका। तो ये कैसे हैं बच्चे, they are autotrophic in nature, मतलब अपना खाना खुद बनाएंगे। ठीक है, ये कैसे होते हैं सारे के सारे, कैसे हैं बच्चे, they are autotrophic in nature, they are autotrophic. Autotrophic का मतलब क्या होता है, जो ऑर्गेनिज्म अपना खाना खुद बना सके उनको हम क्या बुलाते हैं बच्चों, दे आर ऑटोट्रॉफिक। मतलब ये फोटोसिंथेटिक है, क्योंकि इनके पास क्या है बच्चे, क्लोरोफिल प्रेजेंट होती है, तो ये कैसे हैं बच्चे, they are photosynthetic in nature. ठीक है, चौथा पॉइंट क्या होगा बच्चे इनका, हम्म, They are atracheophytes. Atracheophytes का मतलब क्या हुआ बच्चे? इनके पास ए का मतलब मैंने आपको पहले भी बताया है, ए किसी भी शब्द के आगे ए लग जाए मतलब नो, इल्ला भेड़ा, ठीक है, किसी भी शब्द के आगे ए लग जाए तो उसका मतलब क्या होता है? नो। मतलब इनके पास they do not have vascular tissue. Vascular tissue बोले तो जाइलम एंड फ्लोएम, ठीक है, वैस्कुलर टिश्यू बोले तो जाइलम एंड फ्लोएम क्या है बच्चे? इनके पास एब्सेंट, ठीक है, इनके पास कोई भी किस्म का, किसी भी किस्म का वैस्कुलर टिश्यू नहीं होता। They are atracheophytes in nature, ठीक है। तो ये हो गए इनके चार पॉइंट्स। अगले पॉइंट देख लेते हैं बच्चों, पांचवा पॉइंट इनका, the fifth point will be reproduction. इनका पांचवा पॉइंट कौन सा होगा बच्चे? रिप्रोडक्शन। अब बेटा इनके अंदर में अलग-अलग algae के अंदर में, algae के अंदर में अलग-अलग तरीके से क्या हो सकता है बच्चे? रिप्रोडक्शन हो सकता है। Algae can reproduce by various method. ये वेजिटेटिव मेथड से रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, एसेक्सुअल मेथड से रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, एज वेल एज ये सेक्सुअल मेथड से। They can reproduce by vegetative method, ठीक है। ये कैसे शो कर सकते हैं बच्चों? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन शो कर सकते हैं। They can show asexual reproduction as well as they can show sexual reproduction. ये तीनों तरीके का रिप्रोडक्शन शो कर सकते हैं, एसेक्सुअल, सेक्सुअल एंड वेजिटेटिव, ठीक है। वेजिटेटिव की अगर हम बात करें, सबसे पहले लेट्स टेक डिफरेंट कलर, ठीक है। अगर हम वेजिटेटिव की बात करें तो ये कैसे कर सकते हैं बच्चों? वेजिटेटिव में बच्चों ये फ्रेगमेंटेशन कर सकते हैं, मतलब अपनी बॉडी को तोड़ देंगे और हर बॉडी से क्या है बच्चों, हर पार्ट से एक नया algae बनने की क्षमता होती है। सो इसको हम क्या बुलाते हैं? फ्रेगमेंटेशन। वेजिटेटिव तरीके से कैसे रिप्रोड्यूस कर सकते हैं बच्चों? फ्रेगमेंटेशन से। अब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है बच्चों बाय स्पोर्स, ठीक है। इनके अंदर में जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है किससे होता है बच्चे? स्पोर बनने के थ्रू होता है। अब ये एसेक्सुअल है तो अब एसेक्सुअली जितने भी स्पोर बनते हैं, मतलब इसके अंदर में कोई भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का इस्तेमाल नहीं है, ठीक है, कोई भी किसी भी तरीके का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता, मतलब ये ज्यादातर हैप्लॉइड के केस में होंगे। तो इनको स्पोर्स को, the spores formed by mitosis, क्योंकि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है बेटा, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो मियोसिस नहीं होगा। सबसे बड़ी की पॉइंट क्या है कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में किसी भी तरीके का मियोसिस नहीं हो सकता। अगर मियोसिस है तो ये क्या हो जाता है? Sexual reproduction. Now the spores formed by mitosis are called as mitospore. लिख लेंगे बेटा, ठीक है, लिख लेंगे सही बच्चे। The spores formed by mitosis are called as mitospores.
ठीक है, तो इनके अंदर में माइटोस्पोर्स का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, इनके अंदर में कैसे होता है बच्चे, माइटोस्पोर का क्या होता है बच्चे, फॉर्मेशन होता है। ठीक है, they have mitospores. So what are mitospores? The spores formed by mitosis. ठीक है, माइटोसिस से बने स्पोर्स को हम क्या बुलाते हैं, माइटोस्पोर्स बुलाते हैं। ठीक है, अब ये माइटोस्पोर्स दो अलग मतलब फ्लैजिलेटेड हो सकते हैं, नॉन फ्लैजिलेटेड हो सकते हैं। ठीक है, दे कैन बी फ्लैजिलेटेड और दे कैन बी एफ्लैजिलेटेड या नॉन फ्लैजिलेटेड। ठीक है, इनके पास ये फ्लैजिलेटेड हो सकते हैं, मतलब फ्लैजिला प्रेजेंट हो, या कैसे हो सकते हैं बच्चों, ए फ्लैजिलेटेड, फ्लैजिला ही ना हो। फ्लैजिलेटेड का एग्जांपल सिर्फ एक ही है बच्चे इसके अंदर में, वो है zoospore. All the spores which are flagellated in the algae are called as zoospore. ठीक है, इनको हम क्या बुलाते हैं बच्चों, जूस्पोर बुलाते हैं। अब ए फ्लैजिलेटेड के अंदर में क्या है, फ्लैजिला एब्सेंट है, तो ये कौन से होते हैं बच्चों, they can be hypnospore. Hypnospore हो गया बच्चे, एग्जांपल लिख रहा हूं बेटा ये, ए प्लानोस्पोर, एक्नीट्स। अच्छा, एक खासियत है इन सारे स्पोर्स की, एक खासियत है इन सारे स्पोर्स की, ये सारे के सारे स्पोर्स हमेशा हमेशा अनफेवरेबल कंडीशन बनेंगे। ये सारे के सारे स्पोर्स किस कंडीशन बनेंगे बच्चों, हमेशा अनफेवरेबल कंडीशन में ही बनते हैं। जब परिस्थिति अनुकूल हो तभी बनते हैं। और ये जो जूस्पोर है बच्चे, ये हमेशा आपके फेवरेबल कंडीशन में बनता है, जब सब कुछ सही हो तो। जब सब कुछ सही हो तो जूस्पोर बनेगा, जब कंडीशंस खराब हो तो क्या बनते हैं बच्चे आपके अन, वो ये सारे हिप्नोस्पोर, एप्लानोस्पोर, एक्नीट्स बहुत सारे होते हैं, प्लेमेलोस्पोर्स, बहुत सारे स्पोर्स होते हैं इसके अंदर में। अब अगर मैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में बात करूं तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बच्चे हमने तीन तरीके के गेमीट फॉर्मेशन के बारे में बात की थी, आइसोगैमस, अनाइसोगैमस एंड oogamous. ठीक है, तीन टाइप के गेमीट फॉर्मेशन की हमने बात की थी, आइसोगैमस, अनाइसोगैमस एंड oogamous के बारे में बात की थी। तो बेटा इसके अंदर में तीनों के तीनों शो होते हैं। ठीक है, they can show all the three type of them. ठीक है, दे कैन शो आइसोगैमस, ये आइसोगैमस शो कर सकते हैं, they can show anisogamous as well as they can show oogamous. ठीक है, ये तीनों किस्म के क्या कर सकते हैं बच्चों, शो कर सकते हैं। ठीक है, आइसोगैमस, अनाइसोगैमस एंड oogamous, ये तीनों किस्म के क्या कर सकते हैं बच्चे, आपके स्पोर्स जो आपके गेमीट्स बन रहे हैं उनको शो कर सकते हैं। Isogamous similar, anisogamous dissimilar, oogamous dissimilar, but इसके अंदर में सर्टेन पॉइंट्स होते हैं। अब अगर oogamous कंडीशन है तो बेटा बट ऑब्वियस सी बात है इनके पास क्या होगा, सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट होगा, तो वहां पे आ जाता है बच्चे आपका सिक्स्थ पॉइंट। तो इनके पास क्या होते हैं बच्चे, सेक्स ऑर्गन्स भी होते हैं। हाँ, इनके पास भी क्या है बच्चों, दे हैव सेक्स ऑर्गन्स। अब ये जो सेक्स ऑर्गन्स होंगे इनके अंदर में, जो सेक्स ऑर्गन्स प्रेजेंट होंगे बच्चे ऊगैमस की कंडीशन में इनके पास सेक्स ऑर्गन्स होंगे। ये जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं वो कैसे होते हैं, मल्टी सेलुलर एंड नॉन जैकेटेड। मतलब क्या होगा बच्चा, या फिर हम इसके यूनिसेलुलर कंडीशन भी इसके अंदर में शो होती है, ठीक है, they can show unicellular condition also. तो मेनली हम चलो यूनिसेलुलर इसकी मेनली है, ठीक है, इसके अंदर में जो मेन कंडीशन है मल्टी सेलुलर का मैं एक एग्जांपल भी लिखाऊँगा, कोई नहीं, यूनिसेलुलर एंड नॉन जैकेटेड, एक सेल के बने हैं और क्या है बच्चों, नॉन जैकेटेड। नॉन जैकेटेड का मतलब क्या है बच्चे, कोई जैकेट नहीं पहनी। जैसे कि अभी मैंने क्या है बच्चों, सिर्फ एक आ, कुर्ता टाइप का बोल सकते हैं, ठीक है, ये अपना कैलकाटा का ड्रेस होता है, ठीक है, थोड़ा सा उस तरीके का ड्रेस पहन लो, या तो इसके ऊपर मैं जैकेट पहनूँगा तो जैकेट से क्या होगा, क्या रिप्रेजेंट करेगा कि यहाँ पे बहुत ज्यादा ठंड है, प्रोटेक्शन के लिए। अब बाइक चलाते हैं बहुत सारे लोग तो जैकेट पहन के चलाते हैं ताकि वो प्रोटेक्ट रह सके, हेलमेट पहन के चलाते हैं ताकि वो प्रोटेक्शन रह सके। तो उसी तरीके से इनकी जो सेक्स ऑर्गन है इनके पास कोई जैकेट नहीं, बिना हेलमेट के ड्राइव कर रहे हैं मान के रखिए, ठीक है। तो ये कैसे होते हैं, unicellular and jacketed except in Chara. एक एक्सेप्शन है बेटा यहां पे, एक्सेप्शन क्या है, एक ग्रीन algae, एक एक्सेप्शन है बच्चे आपका green algae that is Chara, ठीक है। कारा क्या है बच्चे, एक आपका ग्रीन algae है, ठीक है। कारा एक एग्जांपल है किसका, ग्रीन algae का एग्जांपल है, जो कि कैसा होता है, इसका सेक्स ऑर्गन कैसा है, मल्टी सेलुलर एंड जैकेटेड है। कारा एक, एक स्पेशल आपका ग्रीन algae है जिसके अंदर में सेक्स ऑर्गन कैसा है, मल्टी सेलुलर, ठीक है, मल्टी सेलुलर एंड जैकेटेड है। और हां बच्चे, अभी मैं आपको कुछ होमवर्क्स भी दूंगा, ठीक है, you will be having certain quizzes in this class, you have to answer in the comment segment. बहुत कम बच्चे आंसर करते हैं बेटा, लेकिन आंसर करना बहुत जरूरी है कमेंट सेगमेंट पे। तो कारा के पास जो सेक्स ऑर्गन है वो कैसा है बच्चे, मल्टी सेलुलर एंड जैकेटेड है। और हाँ, एक खास और पॉइंट है कारा की, कारा के बारे में बात ही कर रहे हैं तो एक और खास बात लिख लेते हैं बच्चे। इनके पास इनकी बॉडी क्या होती है बच्चों, कवर्ड होती है बाय कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है, इनकी बॉडी कवर्ड है बाय कैल्शियम कार्बोनेट, CaCO3 से क्या है बच्चों, इनकी बॉडी कवर्ड है, ठीक है, the body is covered with calcium carbonate, तभी हम इसको क्या बुलाते हैं, that's why we call them as stone wort. तभी हम इसको क्या बुलाते हैं बच्चे, स्टोन वोट बुलाते हैं, ठीक है। इसकी बॉडी कैसे कवर्ड है बच्चे, कैल्शियम कार्बोनेट से बॉडी इनकी क्या होती है, पूरी की पूरी कवर्ड होती है। That's why we call them as Chara को बुलाते हैं बच्चे हम। कारा के बारे में बात चल रही है, multicellular and jacketed sex organ है, कवर्ड होती है इनकी बॉडी किससे, कैल्शियम कार्बोनेट से कवर्ड है। किससे भैया, कैल्शियम कार्बोनेट। तभी हम इसको क्या बुलाते हैं बच्चा बॉडी, स्टोन वोट बुलाते हैं। अब बेटा देखो, आर एच विटेकर ने क्या किया था, इन सबको डिवाइड किया था, ठीक है। और एक और पॉइंट मैं लिखना चाहूंगा इसमें, दे आर नॉन एम्ब्रियोफाइट्स, मतलब कोई भी एम्ब्रियो का फॉर्मेशन नहीं है, दे आर नॉन एम्ब्रियोफाइट्स, मतलब they do not have any embryo formation, ठीक है, कोई भी एम्ब्रियो का फॉर्मेशन नहीं होता। मतलब एम्ब्रियो कैसे बनेगा बच्चे, आपके दो गेमीट्स फ्यूज करेंगे, इस गेमीट के फ्यूजन के बाद जाइगोट बनता है, जाइगोट के बाद क्या बनता है, एम्ब्रियो बनता है, एम्ब्रियो डेवलप करके क्या बनाता है, न्यू इंडिविजुअल बनाता है। तो इसमें जाइगोट के बाद डायरेक्ट न्यू इंडिविजुअल बन रहा है, कोई भी एम्ब्रियो का फॉर्मेशन नहीं होता, ठीक है, there is no formation of embryo, ठीक है, they are non embryophytes in nature, ठीक है, तो कोई भी एम्ब्रियो का फॉर्मेशन नहीं होगा। अब आर एच विटेकर ने क्या किया था बच्चे, algae को, ये जो algae हैं बच्चे, इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया था, green, green algae, brown algae and red algae, ठीक है। अब इसको तीन पार्ट में डिवाइडेड है, यहां पे मैं लिख देता हूं, it is been divided into three parts. ये तीन पार्ट्स में है, मतलब आप बोल सकते हैं तीन टाइप के algae होते हैं, थ्री पार्ट्स हैं या तीन टाइप के algae हैं। वी हैव क्लोरोफाइसी, क्लोरो मतलब ग्रीन, याद रखना, Chlorophyceae, then we have Phaeophyceae, then Rhodophyceae, R for rhodo, R for red, याद रखना, R for rhodo, R for red, ठीक है, R for rhodo, R for red, याद रखना बेटा। तो आपको दो का तो मैंने शॉर्टकट बताया, तीसरा तो याद कर ही लेंगे यार। ये क्या है बच्चे, आपका ग्रीन algae है, Chlorophyceae, Phaeophyceae is your brown algae, Rhodophyceae is your red algae, ठीक है। इस तरीके से ये तीन टाइप के होते हैं, ठीक है, तीन टाइप के algae होते हैं। तो अब हम उन्हें तीनों के टाइप के बारे में डिटेल में पढ़ना है, ठीक है। We have to study all और three of them in detail, ठीक है। ग्रीन algae जिसको हम क्या बुलाते हैं, ग्रीन algae जिसको हम क्या बुलाते हैं, Chlorophyceae, we call them as Chlorophyceae. देखो बच्चे, मैं हमेशा आपको कंपैरिजन के फॉर्म में याद कराने को कहता हूं, ठीक है, हमेशा याद करो कैसे, कंपेयर करके चीजों को आपस में क्या करो बेटा, कंपेयर करो। कंपैरिजन अच्छी चीज होती है, कंपैरिजन से याद जल्दी होगा, ठीक है। आपको याद करना है, अच्छा ग्रीन algae में ऐसा हैबिटेट है तो अच्छा ब्राउन algae में कैसा होता है, रेड algae में कैसा होता है, इससे बहुत जल्दी, ये मेरी गारंटी है बेटा, आपको बहुत जल्दी याद होगा। आप लोग कमेंट सेगमेंट में बताएंगे क्या इस तरीके से आपको ज्यादा अच्छे से याद हो रहा है कि नहीं, ठीक है। Chlorophyceae, brown algae is what आपका फियोफाइसी, रेड algae को हम क्या बुलाते हैं बच्चे आपको, रोडोफाइसी, ठीक है। तो इस तरीके से तीन फॉर्म में है, ठीक है। इस तरीके से क्या है बच्चे, ये तीन फॉर्म में होते हैं, क्लोरो, फियो एंड रोडोफाइसी। तो सबसे पहले हम बात करेंगे हैबिटेट, ये किस हैबिटेट में रहना पसंद करते हैं, कौन से, ग्रीन algae. ग्रीन algae किस हैबिटेट में रहना पसंद करते हैं, तो they are mainly fresh water, example Spirogyra and Ulothrix, ठीक है। ये ज्यादातर फ्रेश वाटर में रहते हैं, ठीक है। फ्रेश वाटर मतलब आपका वो खारा पानी नहीं, नॉर्मल वाला पानी।
लेकिन 10% किसमें रहते हैं बच्चों? मराइन कंडीशन में। 10% किसमें रहना पसंद करते हैं बच्चों? मराइन कंडीशन में। 10% कैसे रहना पसंद करते हैं बच्चों? मराइन कंडीशन में रहना पसंद करते हैं, ठीक है। 10% आपके मराइन कंडीशन में रहना पसंद करते हैं। एग्जाम्पल क्या? उल्वा। देखो आपको ये सब याद करना है, ये सब आपको एज इट इज मुंह जबानी याद करना पड़ेगा, पड़ेगा ही पड़ेगा, क्योंकि ये पूछे जाने वाले हैं। देखो बच्चे, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं तो आपको ये स्टेटमेंट याद करने होंगे, ठीक है। स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन के लिए आपको की पॉइंट्स याद करना बहुत जरूरी है। तो मराइन फ्रेश वाटर का एग्जांपल क्या है? Spirogyra, sorry marine fresh water बोल रहा हूं, फ्रेश वाटर का एग्जांपल क्या है बच्चे? स्पायरोगैरा यूलोथ्रिक्स। मराइन का एग्जांपल क्या? उल्वा। ये मेनली कैसे हैं बच्चों? मराइन इन नेचर है। ये कैसे हैं बच्चों? They are mostly marine. Few fresh water होते हैं, फ्यू फ्रेश वाटर है एग्जांपल बेट्राकोस्पर्मम, ठीक है। इसका एग्जांपल क्या है बच्चे? बेट्राकोस्पर्मम। अब बेट्राकोस्पर्मम का एक नया नाम भी है, इसको हम क्या बुलाते हैं बच्चे? Frog spawn alga. Batrachospermum is also called as frog spawn alga. अब बेटा देखो, जब एल्गा दिख, वो दिख, वो आपको फ्रॉग दिखता है, जब बरसात होती है बच्चे, जब फ्रॉग दिखता है तो फ्रॉग की चमड़ी देखी आपने, फ्रॉग की स्किन देखी आपने, कैसा ऑलिव ग्रीनिश की कलर की होती है, मतलब हल्का सा ग्रीनिश, हल्का सा ब्लूइश, इस तरीके की कलर की होती है कि नहीं? तो उसी तरीके का ये दिखता है, उसी तरीके का दिखता है, मतलब फ्रॉग की स्किन के तरीके का दिखता है, तभी हम इसको क्या बुलाते हैं? फ्रॉग स्पॉन एल्गा। अब ये दोनों रीजन में पाए जाते हैं, green algae colder and warmer region में, ब्राउन algae सिर्फ और सिर्फ कोल्डर एरिया में पाए जाएंगे, रेड algae सिर्फ और सिर्फ वार्मर एरिया में पाए जाते हैं, ठीक है। They are found in warmer area. अब इनकी बॉडी के बारे में बात करते हैं। थैलस क्या हुआ बच्चे इनकी बॉडी, क्योंकि इनकी बॉडी नॉन डिफरेंशिएटेड है। अब ये कैसे हो सकते हैं बच्चों? दे कैन बी यूनिन्यूक्लिएटेड, मतलब एक न्यूक्लियस प्रेजेंट हो। एग्जांपल क्या है बच्चे? क्लेमाडोमोनास। क्लेमाडोमोनास क्या है बच्चे आपका? यूनिन्यूक्लिएटेड होता है, एक ही न्यूक्लियस होता है। एज वेल एज ये कैसा होता है बच्चे, ये, ये कैसे हैं बच्चे? They are motile in nature, मतलब एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकते हैं, मतलब फ्लैजिला प्रेजेंट है इसके अंदर में। इनके अंदर में क्या होता है बच्चे? फ्लैजिला प्रेजेंट है, ठीक है। ये यूनिन्यूक्लिएटेड है, मतलब ये कैसे होंगे बच्चे? इनके पास फ्लैजिला प्रेजेंट होगा, ठीक है। They have the presence of flagella, इनके पास क्या होता है बच्चे? फ्लैजिला प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं बच्चे, अगले पॉइंट पे चलते हैं। अगला एग्जांपल क्या है इसका? क्लोरेला, ठीक है, यूनिन्यूक्लिएटेड हो गया। अब ये यूनिन्यूक्लिएटेड का एग्जांपल एक और लिख लेते हैं, क्लोरेला। अब ये जो क्लोरेला है बच्चे, ये कैसा है? नॉन फ्लैजिलेटेड, मतलब कोई फ्लैजिला नहीं, इनके पास कोई भी फ्लैजिला नहीं है। इसके पास फ्लैजिला प्रेजेंट है, इसके पास फ्लैजिला क्या होगा? क्लोरेला में एब्सेंट होता है। अब ये कैसे हो सकते हैं बच्चों? मल्टी न्यूक्लिएटेड, एक से ज्यादा न्यूक्लियस प्रेजेंट हो, ठीक है। They can be filamentous. Example क्या है बच्चे? स्पाइरोगैरा। फिलामेंट के फॉर्म में लंबे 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 फिलामेंट नहीं होते धागे के तरीके से, दे कैन बी एग्जांपल है स्पाइरोगैरा।
एग्जाम्पल क्या है बच्चे आपका फिलामेंटस का? स्पाइरोगैरा है बच्चे example. Next they can be colonial. Colonial का एग्जाम्पल क्या है? वॉल्वॉक्स एंड हाइड्रोडिक्टियन। एग्जाम्पल है इसका वॉल्वॉक्स। वॉल्वॉक्स पे क्या होता है बच्चे? फ्लैजेला प्रेजेंट है, ठीक है, वॉल्वॉक्स कंटेन्स फ्लैजेला, ठीक है। अब ये देखो बॉल के फॉर्म में होता है, कई सारे एक साथ आपस में जुड़ जुड़ के जुड़ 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 के क्या कर रहे हैं बच्चों, ये रह रहे हैं, ठीक है। तो ये बॉल की तरह, और सबके पास क्या है? फ्लैजेला। तो जब ये मूव करते हैं तो ये एक बॉल की तरह दिखते हैं, ठीक है। जब ये मूव करेंगे तो कैसे दिखते हैं बच्चों? एक बॉल की शेप में दिखते हैं। तभी हम इसको कॉलोनियल वाले को या वॉल्वॉक्स को हम क्या बुलाते हैं बच्चे? Rolling alga. That's why we call Volvox as rolling alga बुलाते हैं। वॉल्वॉक्स को हम क्या बुलाते हैं बच्चे? रोलिंग एल्गा। देखो बेटा थोड़ा सा छोटा छोटा लिख रहा हूं ताकि आप आराम से पूरे के पूरे इस पेज में आ सके, ठीक है। इसको हम क्या बुलाते हैं बच्चे? रोलिंग एल्गा बुलाते हैं वॉल्वॉक्स को, क्योंकि इसके पास क्या है? फ्लैजिला प्रेजेंट होता है। एक और एग्जांपल लिखते हैं नॉन फ्लैजिलेटेड का आपका हाइड्रोडिक्टियन, ठीक है। एक और एग्जांपल लिख लेते हैं बच्चे आपका हाइड्रोडिक्टियन, जिसके अंदर में फ्लैजिला नहीं है। हाइड्रोडिक्टियन के अंदर में बच्चों देयर इज नो फ्लैजिला, ठीक है। ये कैसे होते हैं? नॉन फ्लैजिलेटेड, ठीक है। मैंने फ्लैजिलेटेड एंड नॉन फ्लैजिलेटेड दोनों करके आपको बता दिया, ठीक है। फ्लैजिलेटेड एंड नॉन फ्लैजिलेटेड दोनों करके बता दिया। अब हम बात करते हैं बच्चों ब्राउन algae. ब्राउन algae बहुत ही ज्यादा यूनिक है, इन सारे algae से सबसे ज्यादा यूनिक बच्चे इनकी बॉडी वाइज आपका ब्राउन algae. बॉडी वाइज सबसे ज्यादा यूनिक कौन सा है बच्चे? आपका ब्राउन algae होता है। इनके पास कोई भी यूनिन्यूक्लिएटेड कंडीशन नहीं है। They do not show any uninucleated condition, they do not show any multinucleated condition, they do not show any branched filamentous condition और कॉलोनियल कंडीशन। समझ रहे हो? मतलब इनके पास फिलामेंट, मतलब फिलामेंट क्या हो गया? लंबे लंबे धागे इस तरीके से। ये क्या है बच्चे? फिलामेंटस कंडीशन है। ये क्या है बच्चे? फिलामेंटस। अब ये फिलामेंटस कंडीशन के अंदर में, अब इस फिलामेंटस कंडीशन के अंदर में बच्चे ब्रांचिंग भी हो सकती है कुछ इस तरीके से, ब्रांच फिलामेंटस भी हो सकते हैं इस तरीके से, जैसे कि हमारा पेड़ होता है, जैसे कि हमारे क्या होते हैं? पेड़ होते हैं। तो इसके अंदर में आपकी कभी भी अनब्रांचिंग नहीं, मतलब कभी भी आपको अनब्रांच फिलामेंटस कंडीशन, मतलब सीधे सीधे नहीं देखेंगे, पेड़ के तरीके से देखेंगे। हमेशा किस तरीके से देखेंगे बच्चों? पेड़ के तरीके से। तभी यहां पे लिखा है नो अनब्रांच्ड फिलामेंटस, मतलब ये कभी भी सिर्फ सिर्फ एक लाइन के फॉर्म में नहीं होंगे इस तरीके से, ये हमेशा इस तरीके से प्रेजेंट होंगे, इस तरीके से होंगे, मतलब ब्रांच्ड फॉर्म में प्रेजेंट होंगे, मतलब they contain branched filamentous condition, ठीक है। इनके पास हमेशा कैसा होगा बच्चे? ब्रांच्ड फिलामेंटस कंडीशन प्रेजेंट होती है। They are always going to show branched filamentous condition. Example क्या है बच्चे आपका? एक्टोकार्पस। एग्जाम्पल क्या है बच्चे ब्रांच फिलामेंटस का? ये एक्टोकार्पस है, ठीक है। They are having branch filamentous condition. ये कैसे हो सकते हैं बच्चों? पैरेन्काइमेटस हो सकते हैं। एग्जांपल फ्यूकस, लैमिनेरिया, सारगैसम, मतलब पूरे ट्री की तरह दिख रहे हैं ये। फ्यूकस, सारगैसम, लैमिनेरिया, ठीक है, फ्यूकस, सारगैसम एंड लैमिनेरिया हो गया। अब ये क्या हो सकते हैं बच्चों, बहुत बड़े बड़े साइज के हो सकते हैं, they can be of various large sizes. Example क्या है बच्चों, केल्प। केल्प का जो साइज होता है बच्चे 100 मीटर का होता है, ठीक है, they can be of extreme large size, खूब बड़े बड़े हो सकते हैं। सोचो कितना, 100 मीटर बहुत लंबा होता है भैया, बहुत लंबा होता है ये केल्प्स, ठीक है, 100 मीटर का हो सकता है ये, ठीक है। मैक्रोसिस्टिस सबसे बड़ा, लार्जेस्ट कौन सा है बच्चे इसके अंदर, Macrocystis. Macrocystis, M A C R O C Y S T I S, Macrocystis क्या है बच्चे, आपका लार्जेस्ट ब्राउन एल्गा, सबसे बड़ा ब्राउन एल्गा। अब आप सोच सकते हो algae जिसकी हाइट 100 मीटर, काई जिसको हम बुलाते हैं हिंदी में, बेसिकली हम काई बुलाते हैं ना, काई पानी में जो काई लगती है वही तो है algae, ठीक है। तो वो सोचो लार्जेस्ट 100 मीटर का, बहुत लंबी हाइट हो सकती है, बहुत लंबी लंबी हाइट के ये पहुंच सकते हैं, ठीक है, बहुत बड़ी बड़ी हाइट के हैं। अब हम बात करते हैं बच्चों इनके रेड algae के, के थैलस के बारे में बात कर सकते हैं। They can be uninucleated, example Porphyridium, ठीक है, ये कैसे हो सकते हैं, यूनिन्यूक्लिएटेड हो सकते हैं पोरफायरिडियम, ठीक है, they can be uninucleated Porphyridium, they can be multinucleated. ये कैसे हो सकते हैं बच्चों, मल्टीन्यूक्लिएटेड, एग्जांपल क्या है बच्चे इसका, बेट्राकोस्पर्मम, यही वाला एग्जांपल क्या है बच्चे इसका, बेट्राकोस्पर्मम, जिसको हम फ्रॉग स्पॉन एल्गा भी बुलाते हैं, ठीक है। They can be multinucleated, example क्या है बच्चे आपका, बेट्राकोस्पर्मम होता है बच्चे इसका एग्जांपल भी मल्टीन्यूक्लिएटेड हो सकते हैं, जो कि ऑलिव से ग्रीनिश कलर के होते हैं, ठीक है। इसका कलर मैंने अभी आपको बताया, ऑलिव ग्रीनिश कलर के हैं ये, तभी हम इसको फ्रॉग स्पॉन एल्गा भी बुलाते हैं, ठीक है। ये हो गए बच्चे इसके तीन पॉइंट। देखो आपको याद करना है, लिखना है, ठीक है, सब बच्चे सात बाय सात लिखते रहेंगे, ठीक है, बहुत जरूरी है लिखना। आगे चलते हैं बच्चों, अब हम इसके डायग्राम से बात करते हैं, ठीक है। हमने इतना सब कुछ पढ़ लिया तो एक बार हम डायग्राम से भी देख लेते हैं। तो सब मैं इसमें ग्रीन algae का बेस्ट एग्जांपल क्या होता है, क्लेमाडोमोनास। ग्रीन algae का बेस्ट एग्जांपल क्या है, क्लेमाडोमोनास। तो ये थोड़ा सा डोरेमोन की शक्ल से होते हुए ये जाता है जोकर की शक्ल पे, ठीक है, कुछ इस तरीके से बच्चे आपका क्लेमाडोमोनास दिखता है। अब क्लेमाडोमोनास में कुछ स्पेसिफिक पॉइंट से आगे चल के मैं इसको इसका डिटेल में आज पढ़ाऊंगा भी आपको। इस तरीके से क्या है बच्चों, they have a cup shaped chloroplast. इस तरीके से क्या है बच्चे, कप शेप्ड क्लोरोप्लास्ट है। सेंटर में क्या है बच्चों, इस तरीके से इसका न्यूक्लियस है। कप शेप क्लोरोप्लास्ट के साथ साथ क्या हो गया बच्चे, इस तरीके से सेंटर में क्या है बच्चे, इसका खुद का न्यूक्लियस है। इसके पास क्या है बच्चे, दो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल प्रेजेंट है। कलर नहीं दिख रहा तो मैं डार्क ब्लू यूज करता हूं।
ठीक है, तो इस तरीके से दो ये वो हो गया। अब आप देखो शक्ल नहीं दिख रही, ऐसा नहीं लग रहा कोई शक्ल है ये, हाँ गौर से देखो, ऐसा नहीं लग रहा किसी की शक्ल है, किसी जोकर की शक्ल है जो हंस रहा है आपके ऊपर में, ठीक है। तो ये क्या हो गया, इसके दो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल हैं, ठीक है। I know बहुत लेम जोक था बट कोई नहीं, ठीक है। अब इसके पास क्या होते हैं, दो पॉइंट्स होते हैं जिसको हम क्या बुलाते हैं, ब्लेफेरोप्लास्ट, ठीक है। ये क्या है बच्चे, ब्लेफेरोप्लास्ट है। ब्लेफेरोप्लास्ट से क्या होता है बच्चे, आपके फ्लैजिला अराइज करते हैं, point from where the flagella arises. इस तरीके से दो एपिकल फ्लैजिला है टॉप पे, ठीक है, दो एपिकल फ्लैजिला हैं जिनका क्या होता है, सेम साइज के होते हैं, ठीक है। कुछ इस तरीके से बच्चे आपका क्लेमाडोमोनास दिखता है। तो चले नामकरण करते हैं। तो सबसे पहले ऊपर से शुरुआत करेंगे। ये क्या है बच्चे आपका फ्लैजिला, ये क्या है बच्चे ब्लेफेरोप्लास्ट, ये आपका ब्लेफेरोप्लास्ट हो गया। ये क्या है बच्चे, these are the two contractile vacuole, ये आपके दो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल हो गए। ये क्या है बच्चे आपका न्यूक्लियस है। ये क्या है बच्चे आपका एक कप शेप क्लोरोप्लास्ट है, this is a cup shape chloroplast. और साथ में क्या होता है बच्चे, दे हैव पायरेनोइड्स प्रेजेंट, ठीक है, जो कि क्या होते हैं जिसमें बीच में प्रोटीन होता है और सराउंडेड, मतलब इनके पास मतलब स्टोरेज ऑर्गन है ये पायरेनोइड, एक पायरेनोइड प्रेजेंट होता है, they have only one pyrenoid present. ये क्या है बच्चे, पायरेनोइड है, जो कि आपका स्टोरेज ऑर्गन है। जैसे हमारे घर में दाल चावल हम क्या होता है डब्बे में रखते हैं ना, उसी तरीके से ये अपना खाना इस पायरेनोइड में स्टोर करके रखते हैं, ठीक है। This is a diagram of Chlamydomonas. ये किसका डायग्राम है बच्चे, this is a diagram of Chlamydomonas, ठीक है। ये डायग्राम किसका है, क्लेमाडोमोनास का है, ठीक है। This is a diagram of Chlamydomonas. इस तरीके से क्लेमाडोमोनास दिखता है, ठीक है। कितना खूबसूरत सा डायग्राम है बच्चों ये क्लेमाडोमोनास इतना खूबसूरत सा दिखता है ये, ठीक है। अब हम बात करते हैं लैमिनेरिया के। मैं ब्राउन algae में हम तीन आपके ncert में मेंशन डायग्राम्स के बारे में बात करें तो कुछ इस तरीके से आपका लैमिनेरिया प्रेजेंट होता है। तो इसके अंदर में तीन पार्ट होते हैं। लैमिनेरिया है बच्चे, तो ब्राउन algae के अंदर में तीन तीन पार्ट होते हैं, ठीक है। तो पहले हम लिख देते हैं किसका एग्जांपल है ये, Laminaria. This diagram is of Laminaria. तीन पार्ट हैं बच्चों, frond, stipe and holdfast, तीन पार्ट होते हैं। फ्रॉन्ड, ये जो आपका लीफ लाइक अपर्चर है उसको हम क्या बुलाते हैं बच्चों, फ्रॉन्ड बुलाते हैं। ये क्या है बच्चे, इसका स्टाइप है, स्टेम लाइक अपर्चर, और ये क्या है बच्चे, इसका होल्ड फास्ट, ठीक है। Frond, stipe and holdfast, ये तीन पार्ट होते हैं इसके अंदर में, ठीक है। Frond, stipe and holdfast, ये लेमिनेरिया के अंदर में तीन पार्ट होते हैं। Then we have Fucus. Fucus बच्चे थोड़ा अलग है इनसे, ठीक है, फ्यूकस थोड़ा सा अलग होता है। फ्यूकस के अंदर में क्या होता है, एयर गैप्स, मतलब इस तरीके से एयर सैक्स प्रेजेंट है बीच में, इस तरीके से, ठीक है। It has air gaps present in between them. इस तरीके से क्या होते हैं बच्चे, they have air sac present in between them, ठीक है। इनका एयर सैप है जिससे हवा पास होती है। तो ये किसका है बच्चे, आपका फ्यूकस है, ठीक है। This is how a fucus looks like, ठीक है। इस तरीके से बच्चे आपका फ्यूकस दिखता है। एक और डायग्राम बना लेते हैं जो कि आपके ncert में मेंशन्ड है, डिक्टियोटा, कुछ इस तरीके से। ये क्या है बच्चे, आपका डिक्टियोटा है। ये सारे के सारे आपके ncert में बने हुए डायग्राम, ठीक है। ये सारे के सारे आपके ncert में बने हुए डायग्राम है, ठीक है। इस तरीके से बच्चे आपके ब्राउन algae दिखते हैं, ठीक है। This is how their brown algae, इस तरीके से बच्चे आपके ब्राउन algae दिखते हैं, ठीक है। अब मैं रेड algae का डायग्राम बनाऊंगा तो बहुत ही इंटरटेनिंग है। पॉलीसाइफोनिया का डायग्राम बनाऊंगा बच्चे मैं, पॉलीसाइफोनिया का डायग्राम बनाऊंगा कैसे भी। ये है बच्चे आपका पॉलीसाइफोनिया। अब आप बोलोगे सर ये तो बहुत फनी सा डायग्राम है। हाँ बेटा, इसी तरीके से दिखता है, ये ब्रांच्ड फॉर्म में है कंप्लीटली। और हाँ, एक बात खासियत बताऊं बेटा, ये ग्रेट डेप्थ में पाए जाते हैं। रेड algae क्या है बच्चों, बहुत गहराइयों में पाए जाते हैं, ठीक है, बहुत बहुत गहराइयों पे ये पाए जाते हैं, ठीक है। ये डायग्राम किसका है बच्चे, पॉलीसाइफोनिया का diagram. This is how Polysiphonia looks like, ठीक है। पॉलीसाइफोनिया का डायग्राम है, ठीक है। इस तरीके से बच्चे आपका पॉलीसाइफोनिया दिखता है, ठीक है। This is how Polysiphonia looks like. अब हम बात करते हैं बच्चों इनकी सेल वॉल के अंदर में। सेल वॉल में दो लेयर होती है बच्चों, आउटर और इनर, ठीक है। आउटर एंड इनर, इनके पास दो लेयर प्रेजेंट होगी सेल वॉल के अंदर में, ठीक है। एक होगी आउटर लेयर और एक होगी इनर लेयर। इनर लेयर बच्चे सबके अंदर में फिक्स है, वो किसकी बनी है बच्चे, इनर लेयर सबके अंदर में सेलुलोज की बनी होती है, ठीक है। Inner layer is made up of cellulose. इसके अंदर में भी दो लेयर होंगी सेल वॉल की, आउटर एंड इनर। इनर इसके अंदर भी किसकी बनी है बच्चे, सेलुलोज की बनी है। Over here also outer layer and inner layer. Inner layer किसकी बनी है बच्चे, आपकी सेलुलोज की बनी है, ठीक है। सबके अंदर में इसकी सेलुलोज की बनी होती है। अब अगर मैं ग्रीन algae की आउटर लेयर के बारे में बात करूं तो ये किसकी बनी है, पेक्टोस की बनी होती है, ठीक है, और ब्राउन algae के बारे में बात करूं तो ब्राउन algae में किसकी बनी है? हाइड्रोकोलॉइड्स, जिसको हम फाइकोक्लोइड्स बुलाते हैं, हाइड्रोकोलॉइड्स या जिसको हम क्या बुलाते हैं बच्चों, फाइकोक्लोइड्स बुलाते हैं। अब यही पता है बेटा, हाइड्रोकोलॉइड्स एंड फाइकोक्लोइड्स को एक्सट्रैक्ट करके आपके कई सारे प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं। इन्हीं हाइड्रोकोलॉइड्स एंड आउटर वो हाइड्रोकोलॉइड्स एंड फाइकोक्लोइड्स को एक्सट्रैक्ट करके कई सारे प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं। Same goes over here, red algae में भी हाइड्रोकोलॉइड्स या फाइकोक्लोइड्स की होती है, बस सल्फोनेशन की फर्क होता है इनका। सल्फोनेशन का क्या हो जाता है बच्चे, फर्क फर्क हो जाता है, हाइड्रोकोलॉइड्स या फाइकोक्लोइड्स। ठीक है, सल्फर कंटेंट का क्या हो जाता है बच्चे, दोनों के अंदर में क्या हो जाता है बच्चे, फर्क हो जाता है। ठीक है, सल्फर कंटेंट का बहुत ज्यादा फर्क हो जाता है। अब हम बात करते हैं बच्चों प्लास्टिड्स। इनका नेक्स्ट पॉइंट क्या है बच्चे, इनके पास क्या होते हैं, प्लास्टिड्स। ठीक है, अब ये क्लोरोफिल बियरिंग है, ठीक है, इन सब के पास क्या होगा, प्लास्टिड्स प्रेजेंट होगा, क्योंकि इनके पास ये क्लोरोप्लास्ट है। ठीक है, क्लोरोफिल है, क्लोरोप्लास्ट वहीं पे प्रेजेंट होता है। ठीक है, अब अगर मैं प्लास्टिड के बारे में बात करूं, देखो आपने जूनियर क्लास में पढ़ा है, आपने जूनियर क्लास में ग्रैना पढ़ा होगा कि क्लोरोप्लास्ट के अंदर में क्या होता है, ग्रैना पढ़ा है कि नहीं आपने? आपने बचपन में क्या पढ़ा है कि हर ग्रीन प्लांट के पास क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है, जिसको हम क्या बुलाते हैं, kitchen of the cell. Yes और नो पढ़ा है भैया आपने, आप सबने जूनियर क्लासेस में पढ़ा है। ठीक है, तो उसके अंदर में क्या होता है, क्लास टेंथ में आपने उसको थोड़ा सा मॉडिफाई करके पढ़ा है। क्लास टेंथ में आपने क्या पढ़ा है कि इनके अंदर में क्या होते हैं, थैलाकोइड्स प्रेजेंट होते हैं। इनके पास क्या होते हैं, ग्रैना प्रेजेंट होते हैं। तो पाइल ऑफ ग्रैना, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक थैलाकोइड प्रेजेंट होगा, तो उसको हम क्या बुलाएंगे, ग्रैना। ठीक है, अगर मैं चलो डायग्राम के तरीके से आपको वापस रिकॉल कराऊं, अगर मैं डायग्राम से आपको वापस रिकॉल कराऊं तो लेट्स सपोज ये क्या है बच्चे, आपका क्लोरोप्लास्ट है, कुछ ज्यादा ही छोटू हो गया। तो लेट्स सपोज ये हो गई आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के साथ आपका क्लोरोप्लास्ट बन चुका है, आउटर एंड इनर मेम्ब्रेन। अब अंदर क्या होगा बच्चे, ग्रैना, मतलब थैलाकोइड होगा। तो इस तरीके से अगर एक के ऊपर एक थैलाकोइड हो, इस तरीके से एक के ऊपर एक थैलाकोइड हो, उसको हम क्या बुलाते हैं, ग्रैना। इसको हम क्या बुलाते हैं, ग्रैनम या ग्रैनल। ठीक है, इस थैलाकोइड को हम क्या बुलाएंगे, ग्रैनल, मतलब इसके ऊपर क्या है, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक है। So this is called as granal. एक सेकेंड, इसको हम ग्रैनल बुलाते हैं, तो मैं वापस कहां चला गया, हाँ, इसको हम क्या बुलाते हैं बच्चों, ग्रैनल बुलाते हैं, we call them as granal. ठीक है, जहां पे क्या बच्चों, ये एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक क्या है बच्चे, प्रेजेंट है, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक बंच के फॉर्म में, पाइल के फॉर्म में क्या है बच्चे, प्रेजेंट हो रहा है। अब एक और कंडीशन प्लास्टिड्स के अंदर में प्रेजेंट होती है। दूसरी कंडीशन कैसी प्रेजेंट होती है बच्चे, ए ग्रैनल। ए ग्रैनल के मतलब क्या है बच्चे, ये थैलाकोइड तो है, लेकिन एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक नहीं है। मतलब मैंने एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक नहीं रखा, इस तरीके से मैंने अलग अलग करके रखा है, इस तरीके से रखा है, मैंने इसको अलग अलग तरीके से करके रखा है, ठीक है। तो इसको हम क्या बुलाते हैं बच्चों, ए ग्रैनल बुलाते हैं। तो let me make you the diagram for it. इसको अब हम क्या बुलाएंगे बच्चों, this is what we call as agranal. Clear है सभी बच्चों को? इसको हम क्या बुलाएंगे, ए ग्रैनल। तो इस तरीके से बच्चे इसके में क्या है बच्चों, थैलाकॉइड के अंदर में पाइल नहीं है, ठीक है। थैलाकॉइड अलग अलग फॉर्म है लेकिन जुड़ा हुआ है, लेकिन अलग अलग, एक के ऊपर एक नहीं है। तो इसके अंदर में कैसा होता है बच्चे, ए ग्रैनल प्लास्टिड बुलाते हैं, ठीक है। This type of plastid is called as agranal. अब इसके अंदर में जो प्लास्टिड का काउंट होता है वो दो से लेके बीस तक का थैलाकॉइड। इसके अंदर में जो थैलाकॉइड का काउंट होता है वो कितना है बच्चे, दो से लेके आपके बीस तक के थैलाकॉइड हो सकते हैं, टू टू ट्वेंटी थैलाकॉइड्स प्रेजेंट हो सकते हैं, ठीक है। दो से लेके बीस तक के इसके अंदर में क्या है बच्चे, थैलाकॉइड्स हैं। अब इनके अंदर में भी कैसा होता है बच्चे, ए ग्रैनल है, ठीक है। आपके ब्राउन algae में भी कैसा होते हैं, they are agranal in nature, agranal होते हैं। नंबर क्या हो जाते हैं बच्चों, वेरी कर जाते हैं, कितने, थ्री टू फाइव होते हैं, ठीक है, थ्री टू फाइव होते हैं। और इसके अंदर में फियोप्लास्ट बुलाते हैं इसको, we call them as phaeoplast, ठीक है। क्या बुलाते हैं बच्चों, इनके अंदर में ए ग्रैनल वाले को हम क्या बुलाते हैं बच्चों, फियोप्लास्ट बुलाते हैं। नंबर कितना है बच्चे, तीन से पांच है। नंबर कितना होता है बच्चे, थ्री टू फाइव नंबर है। और वहीं पे रेड algae में बच्चों इसको हम क्या बुलाते हैं, रोडोप्लास्ट। रेड algae में हम क्या बुलाते हैं बच्चों, रोडोप्लास्ट। नंबर क्या होता है बच्चे, सिंगल होता है इसके अंदर में, ठीक है, they are single in nature. ये कैसे होते हैं बच्चे, सिंगल होते हैं, ठीक है। तो ये हो गया बच्चे इनके प्लास्टिड के बारे में। अब प्लास्टिड प्रेजेंट है तो इनके पास बट ऑब्वियस सी बात है पिगमेंट होगा। बेटा ये आपको याद करना है, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये pigments. Pigments and reserve food बच्चे आपका बहुत ज्यादा है, लैमिनेरिन, लैमिरिन, ठीक है, आपका ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, और आपका रिजर्व फूड इनफैक्ट ये दोनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद करना पड़ेगा, ठीक है, आपको याद करना पड़ेगा एकदम। तो बेटा इसके अंदर में देखो सबसे पहली बात क्या है, इनके पास पिगमेंट्स प्रेजेंट है। पिगमेंट कौन कौन से, chlorophyll A, chlorophyll B, carotene and xanthophyll, ये सारे क्या है बच्चे, इनके अंदर में फोटोसिंथेटिक पिगमेंट प्रेजेंट है। Chlorophyll A, chlorophyll B, carotene and xanthophyll क्या है बच्चे, इनके पास फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है। Same goes with brown algae. Brown algae में क्या है, chlorophyll A, C, carotene and fucoxanthin. Chlorophyll A, then chlorophyll C, then carotene and fucoxanthin present है। रेड algae में बच्चे chlorophyll A, chlorophyll D and phycobilins present होते हैं, ठीक है। रेड algae में क्या है बच्चे, chlorophyll A, chlorophyll D and phycobilins present होते हैं, जो कि डिवाइडेड हैं तीन पार्ट में, ठीक है, जो कि डिवाइडेड होते हैं तीन पार्ट में, फाइकोसियानिन, एलोसियानिन एंड फाइकोएरिथ्रिन। ये तीन पार्ट में डिवाइडेड होते हैं phycobilins, phycocyanin, phycocyanin, allocyanin फाइकोसियानिन हो गया बच्चे आपका, एलोसियानिन हो गया एंड आपका फाइकोएरिथ्रिन, ठीक है, फाइकोसियानिन, एलोसियानिन एंड फाइकोएरिथ्रिन हो गया। अब अगर मैं ग्रीन algae का रिजर्व फूड के बारे में बात करूं तो इसके अंदर में रिजर्व फूड कौन सा होता है बच्चे? स्टार्च एंड ऑयल है बच्चे इसका रिजर्व फूड, ठीक है। Their reserve food is starch and oil, जो कि स्टोर होता है किसमें? पायरेनोइड्स के अंदर में। अब अगर मैं डायग्राम दिखाऊं पायरेनोइड्स का, कुछ इस तरीके से बच्चे आपका पायरेनोइड होता है, बीच में क्या होगा, इस तरीके से प्रोटीन होता है कवर्ड बाय स्टार्च शीट, इस तरीके से बच्चे आपका ये स्टार्च शीट से क्या होता है, कवर्ड होता है, ठीक है। इस तरीके से स्टार्च शीट से क्या होता है बच्चे, कवर्ड होता है, ठीक है। तो ये क्या है बच्चे, सेंटर में प्रोटीन है और ये क्या है बच्चे आपका स्टार्च है, उल्टा भी हो सकता है ये स्टार्च एंड प्रोटीन का कॉम्बिनेशन। अब ब्राउन algae में जो रिजर्व फूड है वो मैनिटॉल, ऑयल एंड लैमेरिन है बच्चे, ये लैमेरिन होगा, ठीक है, लैमेरिन होगा, ये लैमिनेरिया नहीं, एग्जांपल ही लिख दिया ये, ठीक है, लैमेरिन होगा इसके अंदर में ये। और रेड algae में जो रिजर्व फूड है वो क्या है बच्चे, फ्लोरिडियन स्टार्च है। रेड algae में जो रिजर्व फूड है वो कौन सा है बच्चे, फ्लोरिडियन स्टार्च होता है बच्चे रिजर्व फूड, ठीक है। अब आप पूछोगे सर मैनिटॉल क्या है, ये क्या है बच्चे, एक अल्कोहलिक शुगर है, ठीक है, ये एक आपका अल्कोहलिक, ये एक शुगर है, अल्कोहलिक शुगर। अब आप पूछोगे सर लैमरिन क्या है, तो फिर ये लैमरिन बच्चे आपका, ये भी आपका फॉर्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है, ये भी क्या है बच्चों आपका फॉर्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट है। ये फ्लोरिडियन स्टार्च भी क्या है बच्चों, it's a form of carbohydrate, ये भी क्या है बच्चों, एक कार्बोहाइड्रेट का फॉर्म है, it's a form of carbohydrate, ये कार्बोहाइड्रेट का क्या है बच्चे, फॉर्म है, ठीक है, it's a form of carbohydrate. अब हम बात करते हैं बच्चों इनकी रिप्रोडक्शन के बारे में, इन तीनों के रिप्रोडक्शन के बारे में हमें बात करनी ब्राउन, ग्रीन एंड रेड की। तो अब ये तीनों के तीनों के अंदर में वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन हो सकता है, they can show vegetative reproduction, ठीक है, they can show vegetative reproduction. अब ये इनके अंदर में वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है वो कैसे होता है बच्चे, फ्रेगमेंटेशन के थ्रू, ठीक है, फ्रेगमेंटेशन के थ्रू क्या होता है, इनके पास वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन हो रहा है तीनों के अंदर में, ठीक है, they are going to show fragmentation, fragmentation and fragmentation. ये तीनों के तीनों क्या करते हैं बच्चे, फ्रेगमेंटेशन से रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन इनका फ्रेगमेंटेशन से होगा तीनों का। फिर आता है बच्चे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है, फिर आता है इनका एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, तीनों के अंदर में हम एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे। तो बच्चे इनके पास क्या होता है, इनके पास जो स्पोर्स बनते हैं वो कौन से हैं, जू spores. They never show non flagellated condition, कभी भी नॉन फ्लैजिलेटेड कंडीशन नहीं शो करेंगे, ये हमेशा फ्लैजिलेटेड कंडीशन शो करते हैं, कभी भी नॉन फ्लैजिलेटेड कंडीशन नहीं शो करेंगे, ठीक है, हमेशा फ्लैजिलेटेड कंडीशन शो करेंगे। और इनके पास क्या होता है, जू स्पोर होता है, इनका जो स्पोर है उसको हम क्या बुलाएँगे, जूस्पोर, ठीक है। इनके पास हमेशा फ्लैजिलेटेड कंडीशन प्रेजेंट होगी, फ्लैजिला प्रेजेंट वाले ही होंगे, नॉन फ्लैजिलेटेड एक भी नहीं होता। जूस्पोर जो इनका होता है बच्चे कुछ इस शेप में होता है, पिरामिड के शेप में है बच्चों, एपिकल शेप में होता है ये, ठीक है, पिरामिड शेप है बच्चों, एपिकल फ्लैजिला होता है, they are pyramid shape, pyramid का शेप है, कॉमा एपिकल फ्लैजिला है, टॉप पे फ्लैजिला है, ठीक है, apical flagella presented, pyramid shape होता है, एपिकल फ्लैजिला होता है, दोनों फ्लैजिला सेम साइज के होते हैं, ठीक है, both the flagella is of same size as well as ये कैसे होते हैं बच्चों, स्मूथ होते हैं। मतलब ये कैसे हैं बच्चों, दे आर आइसोकॉन्ट, मतलब दोनों एग्जैक्टली सेम है, आइसोकॉन्ट फॉर्म में, मतलब दोनों एग्जैक्टली सेम होते हैं। अब अगर मैं ब्राउन algae के बारे में बात करूँ, ब्राउन algae के अंदर भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन शो होता है, इनके पास भी बच्चों सेम कंडीशन है, इनके पास भी कोई भी फ्लैजिलेटेड स्पोर नहीं होगा, मतलब सॉरी नॉन फ्लैजिलेटेड स्पोर एक भी नहीं होगा, ठीक है। इनके पास भी कैसे होंगे बच्चे, फ्लैजिलेटेड स्पोर प्रेजेंट होंगे, they will only show flagellated spore, सिर्फ और सिर्फ फ्लैजिलेटेड स्पोर्स प्रेजेंट होते हैं, नॉन फ्लैजिलेटेड एक भी नहीं होगा, ठीक है। अब इनके अंदर भी जो रिप्रोडक्शन होगा बच्चे किससे होता है, जूस्पोर के थ्रू। अब इनका जूस्पोर थोड़ा सा अलग होगा, इनका जूस्पोर पिरामिड शेप में था, इनका जूस्पोर किस फॉर्म में होता है बच्चे, पियर शेप में है, कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से इनका जूस्पोर है। और इनके पास क्या होते हैं, दो फ्लैजिला प्रेजेंट हैं लाइक दिस, ठीक है। इस तरीके से क्या है बच्चे, दो फ्लैजिला प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, they have two flagella present, ठीक है। एक होता है विप्लैश टाइप और एक कैसा होता है बच्चे आपका, मतलब आपके निमेटो, मतलब एक आपका स्मूथ होगा और एक कैसा होगा, टिंसलेटेड होगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हेयर्स प्रेजेंट, मतलब फ्लैजिला कैसा है बच्चों, हेटेरोकॉन्ट। एक कैसा है बच्चे फ्लैजिला जिसमें क्या है, हेयर्स प्रेजेंट है। एक फ्लैजिला कैसा है बच्चे, हेयर्स वाला फ्लैजिला है, ठीक है। एक क्या है बच्चे, इसके पास टिंसल्स प्रेजेंट है, हेयर्स प्रेजेंट है। और एक कैसा है बच्चे आपका स्मूथ फ्लैजिला है, मतलब दो अलग-अलग किस्म के फ्लैजिला प्रेजेंट है। दो अलग-अलग किस्म के क्या है बच्चे, इनके पास फ्लैजिला प्रेजेंट है। एक जिसके पास क्या है बच्चों, हेयर्स प्रेजेंट है ऑन बोथ द साइड, जिसको हम क्या बुलाते हैं, पेंटान्यूमेटिक। बेटा बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन देख लो थोड़ा सा जाके, ठीक है। और ये क्या है बच्चे, स्मूथ, जिसके अंदर में कोई भी, कोई भी आपका हेयर नहीं प्रेजेंट। तभी तो बोलते हैं बच्चे एक सीक्वेंस बनता है, तभी तो बोलते हैं सीक्वेंस बनता है। आपको इसीलिए पुराने लेक्चर्स देखना बहुत जरूरी है, ठीक है। You have to watch out the previous lectures, ठीक है। पियर शेप में प्रेजेंट होता है और ये फ्लैजिला कैसा है बच्चे, लेटरल, मतलब ऊपर फ्लैजिला, ठीक है। फ्लैजिला कैसा होता है बच्चे, they have lateral flagella, और ये कैसे हैं बच्चों? हेटेरोकॉन्ट है। ये कैसे होते हैं बच्चों? They are heterokont in nature, ठीक है। हेटेरोकॉन्ट होते हैं मतलब अलग-अलग टाइप के हैं। इसमें क्या है बच्चों? सेम टाइप के हैं। ये कैसे होते हैं? आइसोकॉन्ट होते हैं बच्चों, ये सेम टाइप के होते हैं। अब बेटा इनके अंदर बात करूं तो ये कैसे होते हैं? रेड algae के अंदर में भी बच्चे आपका एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, लेकिन रेड algae की कंडीशन थोड़ी सी अलग है बाकियों से। फ्लैजेला प्रेजेंट, फ्लैजेला एब्सेंट। तो बेटा इनके पास फ्लैजिलेटेड एक भी नहीं है। They do not have any flagellated one, they have always have non flagellated. इनके पास सिर्फ और सिर्फ नॉन फ्लैजिलेटेड ही प्रेजेंट होते हैं। इनके पास सिर्फ और सिर्फ non flagellated. Example monospore, tetraspore. Example क्या है बच्चे आपका? मोनोस्पोर, टेट्रास्पोर, कार्पोस्पोर एक्सेट्रा, ठीक है। इनके पास सिर्फ और सिर्फ नॉन फ्लैजिलेटेड प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब आप बोलोगे सर इतना ज्यादा टफ है ये। हाँ बेटा टफ तो है, याद करने वाला, ये सब मेमोरी बेस्ड है, ये सब आपका मेमोरी बेस्ड है। देखो आपको पॉइंट चाहो तो लिख सकते हो। लेट्स सपोज आपको वो कभी ग्रीन algae के बारे में लिखना है तो देखो कितने सारे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 पॉइंट हो चुके हैं। अब वही चीज, वही चीज आपने 10 पॉइंट ग्रीन algae के पढ़ लिए, 10 पॉइंट ब्राउन algae, 20 पॉइंट रेड algae के 10 पॉइंट, 30 पॉइंट आपने पढ़ लिए। सोच लो 30 पॉइंट्स आपने कवर अप कर ली अगर आप अलग-अलग लिखते तो। सोच रहे यही होती है निंजा टेक्निक neet निकालने की। ये होती है बच्चे आपकी निंजा टेक्निक neet निकालने की, वरना तो भैया सब लोग कोशिश कर रहे हैं, वरना तो सब लोग कोशिश करते हैं बेटा, निकालते तो कुछ ही लोग हैं ना। अब हम बात करते हैं बच्चों इनकी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के, तो तीनों तरीके के सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो सकते हैं। Isogamous, they can show isogamous, they can show anisogamous and they can show oogamous. Isogamous, anisogamous and oogamous, तीनों कंडीशन ये शो कर सकते हैं। एग्जांपल क्या है? क्लेमाइडोमोनास। क्लेमाइडोमोनास तो इनफैक्ट तीनों कंडीशन शो करता है, क्लेमाइडोमोनास तीनों कंडीशन शो करता है, आइसोगैमस भी एंड ऊगैमस भी, ठीक है। They are going to show all the conditions, ठीक है। और ऊगैमस का एग्जांपल मैं लिखूंगा और लिख सकते हैं तो वॉल्वॉक्स एंड आपका एक और ग्रीन algae कारा, जिसके बारे में अभी हमने जिक्र किया था। देखो जितने भी मैं एग्जांपल्स बोल रहा हूं ना बार बार, वो सारे एग्जाम में आए हैं, कहीं ना कहीं कभी ना कभी पूछे हुए हैं बेटा, किसी ना किसी एग्जाम में वो पूछे हुए हैं, तो आपको अच्छे से याद करना है। You have to remember all them, all of them very carefully. अब अगर हम ब्राउन algae के बारे में बात करें, example isogamous, anisogamous and oogamous तीनों होते हैं, ठीक है। दे कैन शो आइसोगैमस, इनके पास भी आइसोगैमस हो सकते हैं। एक्टोकार्पस, अनाइसोगैमस का भी एग्जांपल एक्टोकार्पस है।
And then oogamous Fucus इसका एग्जांपल है, ठीक है। एग्जांपल के साथ लिखेंगे बच्चों सारे, अंडरलाइन नहीं करेंगे क्योंकि ये कोई साइंटिफिक नेम नहीं है। तो आइसोगैमस का एग्जांपल क्या है बच्चों? एक्टोकार्पस, एक्टोकार्पस एंड आइसोगैमस का भी, और ऊगैमस का एग्जांपल हम लिख लेंगे बच्चे फ्यूकस, ठीक है। अब रेड algae में सिर्फ और सिर्फ ऊगैमस कंडीशन शो होती है, red algae only show oogamous condition बेटा, ठीक है। इनके पास क्या होते हैं बच्चे? ऊगैमस कंडीशन शो होती है, ठीक है, they only show oogamous condition, मतलब इनके पास क्या है बच्चे? सेक्स ऑर्गन्स प्रेजेंट होंगे, मेल एंड फीमेल, ठीक है। They will have male sex organ and female sex organ, ठीक है। मेल सेक्स ऑर्गन को हम क्या बुलाते हैं? एंथ्रीडियम बुलाते हैं, ठीक है। मेल सेक्स ऑर्गन को हम एंथ्रीडियम बुलाते हैं, फीमेल सेक्स ऑर्गन को हम कार्पोगोनियम बुलाते हैं, ठीक है। Antheridium and carpogonium, antheridium and carpogonium, ठीक है। तो ये हो गए बच्चे आपके तीन, मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ये हो गया बच्चे आपका पूरा का पूरा रिप्रोडक्शन वाला पॉइंट, ठीक है। This was all about your reproduction point. अब जो पॉइंट पढ़ेंगे भैया सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट, कई बार neet में पूछा गया पॉइंट है। ये ऐसा पॉइंट है भैया, आपको ये अगर आपको याद नहीं है तो बेटा आपका पेपर तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, ठीक है, बहुत मुश्किल हो जाएगा पेपर करना आपका, ठीक है। आपके पॉइंट्स कहीं ना कहीं, मार्क्स कहीं ना कहीं चले जाएंगे। वो क्या है? इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, ठीक है। ये NEET पॉइंट ऑफ व्यू के लिए बहुत, मतलब neet में अक्सर क्वेश्चन इसमें आता है, ये एग्जाम में अक्सर पूछे जाने वाला है, ठीक है। आएगा जरूर, मान के रखो ये आएगा जरूर इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, ठीक है, अक्सर पूछा जाने वाला है, ठीक है। Always it's been asked. Economic importance से शुरुआत करते हैं बच्चों। सबसे पहला क्या है बच्चे हमारे पास? फूड सोर्स, मतलब क्लोरेला से शुरुआत करेंगे इसके अंदर में। क्लोरेला क्या है बच्चे? एक फूड सोर्स है, मतलब ये खाने का सोर्स है, हम इसको खा सकते हैं, ठीक है। Chlorella is a big fat food source, ये यूज किया जाता है बाय एस्ट्रोनॉट्स। ये कौन यूज करते हैं बच्चों? बाय एस्ट्रोनॉट्स। तभी हम इसको क्या बुलाते हैं? We call them as space alga. क्या बुलाते हैं बच्चों? स्पेस एल्गा, मतलब स्पेस में उगता नहीं है बट आपके साइंटिस्ट वो आपके एस्ट्रोनॉट्स लोग खाते हैं, तभी हम इसको क्या बुलाते हैं? स्पेस एल्गा, ठीक है। इसको हम स्पेस एल्गा भी बुलाते हैं, that's why we call them as space alga, ठीक है। ये कैसा है बच्चों? प्रोटीन रिच। ये कैसा है? काफी ज्यादा प्रोटीन रिच बायोमास होता है इसके अंदर में, They contains protein rich biomass, इनके पास काफी ज्यादा प्रोटीन रिच बायोमास है, ठीक है, तभी हम इसको क्या बुलाते हैं, एससीपी। ये क्या है, सिंगल सेल प्रोटीन है, that's why we consider them as SCP, that is single cell, मतलब इसके अंदर प्रोटीन की मात्रा बहुत ज्यादा है, they are considered as single cell protein. इसको हम क्या बोलते हैं बच्चों, सिंगल सेल प्रोटीन बुलाते हैं, ठीक है, they have high amount of protein, ठीक है, इसको हम क्या बुलाते हैं बच्चों, एससीपी, सिंगल सेल प्रोटीन भी बुलाते हैं। अब अगर मैं ब्राउन algae के बारे में बात करूं तो फूड सोर्स भी है बच्चे इसके पास है अच्छा खासा, ठीक है, इसके अंदर भी क्या होता है, फूड सोर्स है, लेकिन अभी इसका खत्म नहीं हुआ है, और लिखते हैं। ये हो गया बच्चे आपका एक, दैट इज क्लोरेला, ठीक है, this is your one, that is chlorella. अगला लिखते हैं बच्चों Ulva and Codium, next next page पे जाएंगे, ठीक है, दो पेजेस यूज करेंगे इसके लिए, ठीक है, या इसी में ही लिख लेते हैं, कोई नहीं। अगला क्या है बच्चे इसका, Ulva and Codium, U L V A Ulva and C O D I U M Codium. Ulva and Codium ये यूज किए जाते हैं बच्चों सैलेड के फॉर्म में, खा सकते हो इसको बेटा आप, ठीक है, अमीर लोग खाते हैं, हम लोग तो भैया सैलेड में क्या खाते हैं, वो खीरा, खीरा टमाटर मूली और वो प्याज खत्म सैलेड के फॉर्म में। लेकिन अमीर लोग उल्वा एंड कोडियम मतलब जो सी साइड रहते हैं वो खा सकते हैं, ठीक है, समुद्र के किनारे में जो रहते हैं वो खा सकते हैं सैलेड के फॉर्म में। अब अगर मैं ब्राउन algae के बारे में बात करूं, ब्राउन algae का फूड सोर्स क्या है, लैमिनेरिया, सारगैसम, माइक्रोसिस्टिस, ठीक है। अब इसके अंदर भी फूड सोर्स होते हैं, they also have different food source, Laminaria, Sargassum, Fucus, laminae आपका हो गया लैमिनेरिया, फ्यूकस, सारगैसम, ये क्या है बच्चे आपका इडिबल है। ये सब क्या है बच्चे आपका लैमिनेरिया हो गया, फ्यूकस हो गया, सारगैसम हो गया, मैक्रोसिस्टिस हो गया, ये सब कैसे हैं बच्चे आपका इडिबल है, मैक्रोसिस्टिस ऑल्सो। अब ये इडिबल के साथ साथ, ये इडिबल के साथ साथ हाई सोर्स ऑफ, ये हाई सोर्स है किसके बच्चे, ये तीन, ये आपके हाई सोर्स होते हैं किसके, ये दोनों हाई सोर्स हैं आपके आयोडीन के। लैमिनेरिया एंड फ्यूकस क्या है बच्चों, हाई सोर्स हैं किसके, आयोडीन के, आयोडीन रिच होते हैं बच्चे ये दोनों, ठीक है, they both are iodine rich. और वहीं पे मैक्रोसिस्टिस किसके रिच होता है बच्चे, पोटेशियम रिच है, ठीक है, पोटेशियम रिच है, इसके अंदर बहुत ज्यादा पोटेशियम होता है। और लैमिनेरिया एंड फ्यूकस के अंदर में बच्चों क्या है, आयोडीन बहुत ज्यादा होता है, ठीक है, दे हैव आयोडीन प्रेजेंट, ठीक है, और ये आपका मैक्रोसिस्टिस पोटेशियम रिच होता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं बच्चों, ये मेडिसिनल फॉर्म में भी यूज किया जा सकता है, they can be used in the form of medicine.
ये बच्चों मेडिसिन के फॉर्म में भी यूज किया जाता है। एग्जांपल डुरवेलिया, एग्जांपल क्या है बच्चों मेडिसिन के फॉर्म में? डुरवेलिया है बच्चों इसका एग्जांपल, डुरवेलिया। बच्चे देखो कई बार लोगों के क्या हो जाते हैं, पेट में कीड़े पड़ जाते हैं। हाँ सही बात है, जो बच्चे ज्यादा मिट्टी उट्टी खाते हैं बचपन में तो हमेशा सुना होगा पेट में कीड़े पड़ जाना, आंत में कीड़े पड़ जाते हैं। तो बेसिकली वो आपका ये जो डुरवेलिया खाओगे ना तो ये क्या करेगा, वॉर्म रिपेलेंट, ठीक है, they are going to act as a worm repellent, मतलब इसमें आपको कीड़े नहीं लगेंगे। They are going to act as worm repellent, worm नहीं लगेंगे, ठीक है। ये मेडिसिन के फॉर्म में होता है डुरवेलिया। ये कैसे हैं बच्चों, वॉर्म रिपेलेंट होते हैं, ठीक है। अब क्या है बच्चे, एल्गिनिक एसिड। अब ये क्या है, एल्गिनिक एसिड एक्सट्रैक्ट किया जाता है किससे, केल्प से एक्सट्रैक्ट किया जाता है। ये एल्गिनिक एसिड किससे निकाला जाता है बच्चे, आपके केल्प से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, फ्रॉम केल्प, जो कि बेटा अभी मैंने आपको लिखाया था ना 100 मीटर की हाइट वाला, ठीक है। ये केल्प से निकाला जाता है, जिसका काम क्या है बच्चे, बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, ये आपका साउंड प्रूफिंग का काम करता है, ठीक है। It is going to act as sound proofing, मतलब कमरे में जैसे कि अगर आप कभी मूवी थिएटर में जाते हो तो क्या कभी आपको मूवी थिएटर के बाहर मूवी की आवाज आती है? नहीं ना। क्यों नहीं आती? क्योंकि उसके अंदर काफी ज्यादा कुशनिंग होती है, ठीक है। थिएटर्स के अंदर में काफी ज्यादा कुशनिंग होती है, तो कुशनिंग आपकी एल्गिनिक एसिड से मिलकर बनती है, ठीक है। तो ये साउंड प्रूफिंग के काम करते हैं, they are involve in sound proofing as well as they are involve in flame resistant plastic. ये क्या बनाते हैं बच्चे, आपका फ्लेम रेजिस्टेंट प्लास्टिक भी बनाते हैं, ठीक है। They are involve in flame resistant plastic. अब देखो बच्चे, अगर आपको अभी इसकी पीपीटी चाहिए तो मैं यही फिर से बता रहा हूं, Padhle NEET टेलीग्राम चैनल, ठीक है। फ्लेम रेजिस्टेंट प्लास्टिक का ये फॉर्मेशन करते हैं। अब वहीं अगर मैं रेड algae के बारे में बात करूं, if I talk about red algae now, तो रेड algae भी अलग-अलग सोर्सेज के लिए यूज किया जाता है। It can be used as food source, जैसे पोरफायरिया, पोरफायरा, रोडोमानिया, कॉन्ड्रस आपका ये आपका फूड सोर्स भी हो सकता है। They can also be food source. ये भी कैसे हो सकते हैं बच्चों, फूड सोर्स के फॉर्म में हो सकते हैं। एग्जांपल पोरफायरा, पोरफायरा, रोडोमानिया, कॉन्ड्रस जिसको हम आयरिश मॉस भी बुलाते हैं, कॉन्ड्रस को हम क्या बुलाते हैं बच्चों? आयरिश मॉस भी बुलाते हैं, ठीक है। कॉन्ड्रस को बच्चों हम क्या बुलाते हैं बच्चों? We also call Chondrus as Irish moss also, ठीक है। अब जो बेटा इनके फाइकोक्लॉइड्स हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। फाइकोक्लॉइड से बहुत सारी चीजें एक्सट्रैक्ट करके हम बनाते हैं। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा जो मैं बनाने बताने जा रहा हूं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फाइकोकोलॉइड्स, इनके फाइकोक्लॉइड से बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें निकलती हैं। जैसे कि इनके फाइकोक्लॉइड से क्या निकलता है बेटा? अगार अगार, ठीक है। They are going, they are extracting agar from it, ठीक है। अगार अगार नहीं लिख के अगार अगार लिखते हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं बच्चों? एक्सट्रैक्ट करते हैं अगार से, ठीक है। किससे? जेलिडियम एंड ग्रासिलेरिया से, ठीक है। They are been extracted from agar. Extract किससे करते हैं बच्चों? Gelidium and Gracilaria, Gelidium comma Gracilaria से एक्सट्रैक्ट होता है, ठीक है। They are been extracted from Gelidium and Gracilaria से क्या होता है बच्चों? एक्सट्रैक्ट किया जाता है। ये क्या है बच्चों? थिकनिंग होते हैं, मतलब they are the solidifying agent. ये कैसे होते हैं बच्चे? They are solidifying agent, they are going to act as solidifying agent, ठीक है। सॉलिडिफाइंग एजेंट के काम आते हैं, मतलब ये आपके न्यूट्रिएंट मीडिया में सॉलिड, मतलब किसी भी सब्सटेंस को सॉलिड करने के लिए, आपके जेली फॉर्मेशन के लिए काम करते हैं, ठीक है। ये जेली फॉर्मेशन हो गया बच्चे, आपके न्यूट्रिएंट मीडियम को थिक करने के लिए, सॉलिड करने के लिए, उसके में ये काम करते हैं, ठीक है। थिकनिंग ऑफ जेलीज हो गया, न्यूट्रिएंट मीडिया का फॉर्मेशन हो गया, ये उसमें क्या करते हैं बच्चों? इन्वॉल्व होते हैं आपके अगार। नेक्स्ट क्या है बच्चों? आपको कैरागिनिन, जो आपका कॉन्ड्रस से निकाला जाता है। कैरागिनिन किससे निकाला जाता है बच्चे? आपका कॉन्ड्रस से निकाला जाता है, that is our Irish moss. Irish moss से एक्सट्रैक्ट किया जाता है। ये आपका इमल्सिफायर एज वेल एज आपका फिनिशिंग ऑफ लेदर में है, ठीक है। It's been extracted from Chondrus, ठीक है। कॉन्ड्रस का बेसिक काम क्या है बच्चों? ये एक इमल्सिफायर है एज वेल एज ये क्या कर रहा है बच्चों? फिनिशिंग ऑफ लेदर, ठीक है। They are involve in finishing leather, ठीक है। They are acting as a emulsifier as well as finishing leather के फॉर्म में। अब क्या बच्चों? फिनोरिया है। नेक्स्ट क्या है? लास्ट क्या है? फ्यूनेरिया, गोलियोपेल्टिस से निकाला जाता है जिससे ग्लू बनता है। फ्यूनेरिया ये आपका गोलियोपेल्टिस से निकाला जाता है, इससे बेसिकली क्या बनता है बच्चे, ग्लू का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो बच्चा यहाँ पे खत्म होता है आपका क्या, आपके डिफरेंसेस खत्म होते हैं, ठीक है। हमने कई सारे डिफरेंसेस देख लिए आपके किसमें, ग्रीन, ब्राउन एंड रेड में। आपको ये सब कुछ याद करना है, ठीक है। आपको डिटेल में एक एक को याद करना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले क्या करेंगे, एक बार क्विज कर लेते हैं यार, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले क्या करेंगे बच्चों, एक बार क्विज कर लेंगे। क्विज नंबर वन, सबको बेटा कमेंट सेगमेंट में आंसर करना है, ठीक है। कमेंट में आंसर जरूर करेंगे, मैं आपके कमेंट्स को लाइक जरूर करता हूं, आप चेक कर लेना, ठीक है। तो क्विज का पहला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। Which of the following is a brown algae? इसमें से कौन सा ब्राउन algae, सार्गैसम, वॉल्वॉक्स, यूलोथ्रिक्स या कैरा? फटाफट से आंसर करेंगे, कौन सा बेटा इसमें से ब्राउन algae है, सार्गैसम, वॉल्वॉक्स, यूलोथ्रिक्स या आपका कैरा, कौन सा इसमें से ब्राउन algae है? ठीक है, आसान क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, अगार, आगरा लिखा, ये अगार होना चाहिए, दिस शुड बी अगार, आगरा लिखा हुआ है <laughs> ठीक है, दिस शुड बी अगार, ठीक है। Agra, agar is obtained from, agar किससे ऑब्टेन किया जाता है ये पूछा गया है आपसे, फटाफट से बताएंगे। चलें अगले पे। चलो, तो ये आपके दो क्वेश्चंस हैं, ये आपके होमवर्क है, छोटा होमवर्क, ठीक है, बड़ा होमवर्क मतलब छोटा होमवर्क बड़ा होमवर्क नहीं दे रहा, आपको याद करना है, ठीक है। आपको ये आपको बनाना है, आपको क्वेश्चंस को कमेंट में बताना है, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले बच्चों मैं कुछ कुछ आपके एल्गेस के स्पेशल फीचर्स लिखाऊंगा, ठीक है, कुछ कुछ आपके एल्गेस के स्पेशल फीचर लिखाऊंगा। तो शुरुआत करेंगे ब्राउन algae से। शुरुआत करेंगे किससे बच्चे, ब्राउन algae से। कुछ कुछ स्पेशल फीचर्स में लिखाऊंगा सबके, ठीक है। कुछ आपके ग्रीन algae के बारे में भी बात करेंगे, कुछ आपके ब्राउन algae के भी बारे में बात करेंगे। रेड algae के बारे में क्रोमैटिक अडेप्टेशन शो करता है, वो तो अलग बात है, ठीक है। तो हमें सबके बारे में कुछ कुछ स्पेशल पॉइंट्स याद करने हैं, ठीक है। We have to remember certain special points about them. तो सबसे पहले हम एक ब्राउन algae से शुरुआत करेंगे बच्चे, जैसे कि केल्प। अब बेटा केल्प्स की खासियत क्या है, मैंने आपको क्या बताया 100 मीटर की हाइट में, और मैंने आपको क्या बताया दे आर एट्रैकियोफाइट्स। तो बेटा पानी कैसे जाएगा, अगर ये इतनी लंबी लंबी हाइट के हैं तो पानी कैसे जा रहा है, जादू से क्या? कोई वैस्कुलर टिश्यू नहीं है, कोई जाइलम नहीं है, कोई फ्लोएम नहीं है, तो इसके अंदर में पानी कैसे जा रहा है केल्प्स के अंदर में? तो बेटा इनका जो फूड ट्रांसपोर्ट, वो ट्रांसप्लांट, वो क्या होता है, ट्रांसपोर्ट, ट्रांसप्लांट बोल रहा हूं, फूड जो ट्रांसपोर्ट होता है इसके अंदर में, जो इनके अंदर में जो फूड का जो ट्रांसपोर्ट होता है वो क्या होता है बच्चों, कंडक्टिंग ट्यूब से होता है। They have certain conducting tubes, उसके थ्रू होता है। They have certain conducting tubes, उसके थ्रू क्या हो रहा है बच्चे, इनका फूड का ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है। कुछ कंडक्टिंग ट्यूब्स होते हैं, उसके थ्रू ये ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है। इसका नाम क्या है उन कंडक्टिंग ट्यूब्स का, उसका नाम है trumpet hyphae. These conducting tubes are called as trumpet hyphae.
ठीक है, कंडक्टिंग ट्यूब का नाम क्या है बच्चों? वो आपका ट्रम्पेट हाइफे है बच्चों, से मूव करता है। ठीक है, अब इनके पास एक और स्पेशल होता है बच्चों, इनके पास कुछ एक वेसाइकल लाइक होता है, ठीक है, जिसको हम फ्यूकोसन वेसाइकल बुलाते हैं। ठीक है, they have a special vesicles. ठीक है, केल्प के मतलब बाकी algae के अंदर में बच्चों एक वेसाइकल प्रेजेंट होता है जो कि इनको मतलब फ्यूकोसान वेसाइकल बुलाते हैं। They have a special vesicle present जिसको हम बुलाते हैं फ्यूकोसन वेसाइकल्स। इनके पास एक स्पेशल वेसाइकल्स प्रेजेंट है। ठीक है, they have a special vesicle जिसको हम क्या बुलाते हैं? फ्यूकोसन वेसाइकल, जो कि शाइनी एंड रिफ्लेक्टाइल होता है। शाइनी होता है, रिफ्लेक्टाइल होता है, मतलब वो रिफ्लेक्ट करता है। ठीक है, शाइनी है और कैसा है बच्चों? काफी ज्यादा रिफ्लेक्टिव है, मतलब रिफ्लेक्ट करेगा लाइट को। ठीक है, ये कैसे होते हैं बच्चों? इनके पास एक फिनोलिक कंपाउंड है, वो आपका they have a phenolic compound. ठीक है, इनके पास एक फिनोलिक कंपाउंड होता है जिसकी वजह से ये shiny and reflectile in nature है, जो उसको हम क्या बुलाते हैं? फ्यूकोसन। ठीक है, ये जो फिनोलिक कंपाउंड है उसका नाम क्या है? फ्यूकोसन है। ठीक है, they have a phenolic compound जिसको हम क्या बुलाते हैं बच्चे? फ्यूकोसन बुलाते हैं। अब ये अगर वाटर में प्रेजेंट होते हैं तो ये कैसे होते हैं? अगर ये फिनोलिक कंपाउंड वाटर में प्रेजेंट हो तो ये कैसे होंगे? कलरलेस। अगर ये वाटर के अंदर में फिनोलिक कंपाउंड प्रेजेंट होंगे तो कैसे होंगे बच्चों? कलरलेस इन नेचर होंगे। और अगर ये आउटसाइड वाटर हो तो ये ब्राउनिश कलर देंगे। अगर ये आउटसाइड वाटर हो तो ये कौन सा कलर देते हैं बच्चों? ब्राउनिश कलर देते हैं। ठीक है, ये क्या देते हैं बच्चों? काफी ज्यादा ब्राउनिश कलर देते हैं। ठीक है, अगर ये आउट पानी के बाहर हो तो कैसा कलर देते हैं बच्चों? ब्राउनिश कलर ये परफॉर्म करते हैं। ठीक है, अब क्या है बच्चों, ये कैसे होते हैं? अब देखो इन सब के पास क्या है बच्चों? होल्ड फास्ट प्रेजेंट, मतलब they are always attached with the substrate. ठीक है, तो इसको हम लिथोफाइट्स बुलाते हैं, जो भी सबस्ट्रेट को अटैच होता है। ठीक है, they have, they are attached to substrate, they are attached to substrate. ठीक है, ये सब के सब क्या होते हैं? सबस्ट्रेट से अटैच्ड होते हैं। ठीक है, they are attached to substrate. ठीक है, तो इसको हम क्या बुलाते हैं बच्चों? That's why we call them as lithophytes बुलाते हैं। ठीक है, दे आर अटैच्ड मतलब हमेशा क्या होते हैं बच्चों? सबस्ट्रेट से अटैच होते हैं, तभी हम इसको क्या बुलाते हैं? लिथोफाइट्स बुलाते हैं। लेकिन एक बच्चे हमारे पास ऐसा सार्गेसम है जिसका नाम क्या है बच्चों? सार्गेसम फ्लूटेंस। ठीक है, एक ऐसा सार्गेसम है जिसका नाम क्या है? सार्गेसम फ्लूटेंस, जिसके पास कुछ भी नहीं है। ये जो सार्गेसम फ्लूटेंस है बच्चे, This Sargassum fluitans do not have any hold fast. इनके पास ये कैसा है बच्चों, कोई भी होल्ड फास्ट नहीं है, तो ये कैसे होंगे? फ्री फ्लोटिंग, मतलब ये अटैच ही नहीं हो सकते। इनके पास कोई भी ऐसा सब्सटेंस नहीं जिससे अटैच हो सके। तो ये कैसे होते हैं बच्चों, सारगैसम फ्लूटेंस कैसे हैं? फ्री फ्लोटिंग, मतलब आराम से समुद्र में तैरते रहेंगे, ठीक है। तो ये नॉर्थ अटलांटिक ओशन में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। They are found in North Atlantic Ocean, North Atlantic Ocean में पाए जाते हैं। और क्या करते हैं बच्चों, इनहिबिट मूवमेंट ऑफ सी, मतलब वो ship. They are going to do what? Inhibit movement of ship. ये शिप का मूवमेंट क्या करते हैं बच्चों, इनहिबिट करते हैं, ठीक है। They are going to inhibit the movement of ship, तभी हम इसको क्या बुलाते हैं, gulf weed. That's why we call them as gulf weed. तभी हम इसको क्या बुलाते हैं बच्चों, गल्फ वीड बुलाते हैं। इतना ज्यादा ग्रो कर जाते हैं तो क्या करता है बच्चों, मूवमेंट रोक देता है आपकी शिप की। That's why we call them as gulf weed. और उसी को हम बुलाते हैं क्या, सारगैसो सी। उसी को हम क्या बुलाते हैं बच्चों, सारगैसो सी बुलाते हैं, ठीक है। S A R G A S O, R है ये, ठीक है, S A R G A S O. आपको अगर पढ़ने में ना है तो मैं लिख देता हूं वापस, इसको हम क्या बुलाएंगे, सारगैसो सी, ठीक है। तो ये कुछ तीन स्पेशल पॉइंट्स थे जो कि मुझे आपको ब्राउन algae में पढ़ाना था, ठीक है। ये तीन स्पेशल पॉइंट्स बच्चों आपको मुझे ब्राउन algae में पढ़ाना ही पढ़ाना था, बहुत जरूरी है ये तीनों पॉइंट। अब मैं आपको कुछ ग्रीन algae के बारे में बताऊंगा, ठीक है। छोटे छोटे पॉइंट्स है, सुन लो, इंटरेस्टिंग है और आपको पढ़ना भी पड़ेगा। इनफैक्ट डायग्राम बताऊंगा, कुछ कुछ के मैं आपको डायग्राम्स बना बना के दिखाऊंगा। देखो मैं इमेजेस क्यों नहीं लेके आता, एक रीजन है बच्चे, अगर आप मेरे साथ बनाओगे तो आपकी डायग्राम की प्रैक्टिस होगी, अगर आप मेरे साथ सारी चीजें बनाते रहोगे तो आपको डायग्राम की प्रैक्टिस होगी। और बहुत जरूरी होता है बेटा डायग्राम सीखना, बनाना सीखना बहुत जरूरी होता है। आपको एक, एक पिक्चर बन जाती है साथ में टीचर के, ठीक है। टीचर्स के साथ साथ आपको एक भी एक पिक्चर क्लियर हो जाती है। मैं शुरुआत करूंगा बच्चों क्लेमाडोमोनास से, मोनास, ठीक है। I am going to start with Chlamydomonas. अब ये क्लेमाडोमोनास कैसे होते हैं बच्चे, माइक्रोस्कोपिक होते हैं, माइक्रोस्कोपिक यूनिसेलुलर ग्रीन algae हैं, ठीक है। दे आर माइक्रोस्कोपिक यूनिसेलुलर है। और ये कैसे बच्चे, they are the green algae. इनके पास क्या होता है बच्चे, फ्लैजिला प्रेजेंट होता है। ये कि सारे के सारे कैसे हैं बच्चों, फ्लैजिलेटेड होते हैं, ठीक है। They all are flagellated in nature, flagella present होते हैं। They can be present in marine water as well as fresh water. ये दोनों जगह में प्रेजेंट है बच्चे, फ्रेश वाटर में भी है प्लस मराइन वाटर, दोनों में पाए जा सकते हैं, ठीक है। फ्रेश प्लस मराइन दोनों में पाए जाते हैं, ठीक है। तो चलें बच्चों इसके डायग्राम की तरफ चलते हैं। मजेदार डायग्राम है बच्चे, ठीक है, तो बच्चे ये क्या मैं बना रहा हूं, इसका सेल वॉल वाला एरिया बना रहा हूं लाइक दिस। ये क्या हो गया बच्चे, इसका सेल वॉल वाला एरिया हो गया, ठीक है। This is how the cell wall area is present in them. इस तरीके से क्या है बच्चे, इसका सेल वॉल का एरिया प्रेजेंट है। तो अब एक सेकंड देना है मुझे, सेल वॉल इस तरीके से नहीं बनाएंगे, एक मिनट दीजिएगा मुझे, हम हाईलाइटर लेंगे। ओह, एक कलर से हाईलाइटर नहीं आएगा तो व्हाइट कलर लेते हैं, ये भी नहीं आएगा, highlighter is not coming on it. चलो पेन से बना लेते हैं फटाफट से, just give me a second वापस। इस तरीके से थोड़ा सा ये अजीब सा बूंदू सा हो गया, एक सेकेंड, ठीक है। डायग्राम अच्छा बनना चाहिए भाई, तो थोड़ा छोटा करके बनाने की कोशिश करते हैं। इस तरीके से बच्चे आपका क्या है, क्लेमाइडोमोनास की सेल वॉल प्रेजेंट है, ठीक है। This is our cell wall, इस तरीके से इसकी सेल वॉल प्रेजेंट होगी। अंदर क्या होगा बच्चे, इस तरीके से इसका प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी प्रेजेंट होगा, like this they will have the presence of plasma membrane too. इस तरीके से क्या है बच्चे, इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी प्रेजेंट है, ठीक है। बीच में क्या होगा बच्चे, इसका कप शेप क्लोरोप्लास्ट है, लाइक दिस। ये क्या है बच्चे, इसका कप शेप क्लोरोप्लास्ट है। साथ में क्या है बच्चे, इसके पास पायरेनॉइड प्रेजेंट है। सिंगल पायरेनॉइड होता है बच्चे, सिर्फ एक ही पायरेनॉइड प्रेजेंट होता है इनके पास। Like this they will have only one pyrenoid. एक क्या होगा बच्चे, इनका न्यूक्लियस प्रेजेंट होगा, they will have single nucleus इस तरीके से। आई होप सो आपको रेड कलर दिखेगा ये। इस तरीके से क्या है बच्चे, एक न्यूक्लियस प्रेजेंट है, ठीक है। इनके पास क्या है बच्चे, दो कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल प्रेजेंट होते हैं, इस तरीके से दो कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल हैं। फिर क्या होता है बच्चे, ब्लेफेरोप्लास्ट है, the point from where the flagella arises, और फिर आपके दो फ्लैजिला इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से दो एपिकल फ्लैजिला प्रेजेंट है। इस तरीके से बच्चे कुछ दिखता है। तो ये टॉप वाला पार्ट, ये जो टॉप वाला पार्ट है, इसको हम क्या बुलाते हैं, एपिकल पेपिलाई।
या एपिकल पेपिला जिसको बोलते हैं, ठीक है। ये क्या है बच्चे, आपके दो एपिकल फ्लैजिला है, एपिकल फ्लैजिला है जो कि इक्वल इन साइज है। ये एपिकल फ्लैजिला कैसे होते हैं बच्चे, इक्वल इन साइज है, हमेशा कैसे होते हैं बच्चों, they are always equal in size, ठीक है। ये क्या है बच्चे, इसकी सेल वॉल है। ये क्या है बच्चे, इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। ये क्या है बच्चे, इसके कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल, ठीक है, कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल है ये। ये क्या है बच्चे, ब्लेफेरोप्लास्ट। ये क्या है बच्चे, न्यूक्लियस। ये क्या है बच्चे आपके पास, कप शेप क्लोरोप्लास्ट। ये क्या है बच्चे आपके पास, पायरेनोइड्स हैं जो कि सिंगल है, जो कि कैसा होता है बच्चे, एक ही होता है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से बच्चे आपका क्लेमाडोमोनास दिखता है, ठीक है। This is how a Chlamydomonas looks like, ठीक है। ये स्ट्रक्चर होता है किसका, आपके क्लेमाडोमोनास का। इस तरीके से बच्चे आपका क्लेमाडोमोनास दिखता है। क्लियर है बच्चों? अब हम एक और डायग्राम देख लेते हैं बच्चे, आपका किसका दिखाएँगे, स्पायरोगैरा का, ठीक है। ये आपका एक स्पायरोगैरा का भी डायग्राम देख लेते हैं, how does a spirogyra looks like, ठीक है। Let us see the diagram of spirogyra now. अब ये जो स्पायरोगैरा होता है ये कैसा है, फ्रेश वाटर है, फिलामेंटस एल्गा है, ठीक है। ये आपका कहां पाया जाता है, ये फ्रेश वाटर में पाया जाता है। और ये कैसा है बच्चे, फिलामेंटस एल्गा है, फ्रेश वाटर फिलामेंटस एल्गा, ठीक है। फ्रेश वाटर है, फिलामेंटस एल्गा होता है, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं बच्चों, जो काफी ज्यादा शाइनी है, ये काफी ज्यादा कैसा होता है, शाइनी होता है, ठीक है, काफी ज्यादा कैसा होता है, शाइनी होता है, तभी हम इसको क्या बुलाते हैं, पॉन्ड सिल्क भी बुलाते हैं, पॉन्ड सिल्क भी बुलाते हैं। काफी ज्यादा शाइनी होने की वजह से इसको हम पॉन्ड सिल्क भी बुलाते हैं बच्चों, ठीक है। प्रिंसेस हेयर भी बुलाते हैं, ठीक है, जैसे प्रिंसेस के हेयर नहीं होते, राजकुमारी के बाल, उस तरीके से। ये पॉन्ड स्कम भी बुलाते हैं, पॉन्ड की गंदगी, ठीक है, पॉन्ड स्कम भी बुलाते हैं, पॉन्ड की गंदगी, या हम इसको क्या बुलाते हैं बच्चों, समर एल्गा।
इसको हम समर एल्गा भी बुलाते हैं, ठीक है। We also call them as the summer alga. अब बच्चे अगर मैं डायग्राम के बारे में बात करूं, इसका डायग्राम कुछ इस तरीके से प्रेजेंट होता है। ये कैसा है बच्चे? फिलामेंटस है। इसका डायग्राम थोड़ा सा थ्री डी लेवल का होता है बच्चे, ठीक है। तो ये व्हाइट कलर से मैंने क्या बना ली बच्चे? सेल वॉल बना ली। व्हाइट कलर से क्या बनाई बच्चे? मैंने सेल वॉल बनाई है, ठीक है। अब ये क्या है बच्चे? इसका येलो कलर से मैं इसका प्लाज्मा मेम्ब्रेन को ड्रॉ अप कर रहा हूं। अब बेटा इनके पास सेंटर में बहुत बड़ा वैक्यूल प्रेजेंट होता है। सेंटर में क्या है बच्चे? They have a very big vacuole present. Centre में क्या है बच्चे? बहुत बड़ा वैक्यूल प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से पूरा का पूरा इसका जो साइटोप्लाज्मिक कंटेंट है वो क्या है बच्चों? शिफ्ट हो जाता है पेरिफेरी में। इसका जो पूरा का पूरा साइटोप्लाज्मिक कंटेंट है वो क्या हो गया बच्चों? साइड में शिफ्ट हो गया इस तरीके से। वो क्या हो गया बच्चे? साइड में शिफ्ट हो गया है पूरा इस तरीके से, ठीक है। अब न्यूक्लियस कहां होगा? न्यूक्लियस भी कोशिश कर रहा है बच्चों सेंटर में आने की। न्यूक्लियस भी क्या कर रहा है बच्चे? पूरी कोशिश कर रहा है, जान लगा रहा है सेंटर में आने की। अब ये सेंटर में कैसे आएगा? देखो हम लोग गले में माला पहनते हैं, हम लोग गले में क्या करते हैं बच्चों? माला पहनते हैं। माला क्या है? हमारे यहां पे तक आ रही है, कुछ कुछ की माला सीने तक आती है, कुछ कुछ की माला यहीं तक रहती है। तो हम जो माला पहन रहे हैं ऊपर से डाल रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं? हैंग कर रहे हैं माला को। जैसे कि अगर मुझे इस पेन के ऊपर कुछ लटकाना है, मैंने यहां से बांधा है ताकि वो यहां पे लटक सके। सेम गोज ओवर here, यहां पे भी क्या है? न्यूक्लियस बंधा हुआ है। न्यूक्लियस क्या है बच्चों? सेंटर में आने की पूरी फिराक में है, पूरी कोशिश में है, और इस तरीके से इसका सेंटर न्यूक्लियस वैक्यूल के अंदर नहीं है बेटा, वैक्यूल के ऊपर है। मतलब मेरे अंदर नहीं है माला, मेरे ऊपर टंगी हुई है माला। मैं भी आज ऐसे स्पायरोगैरा की तरह दिख रहा हूं, ग्रीन ग्रीन, ठीक है। अंदर की तरफ टंगी हुई है माला, ठीक है। इसके ऊपर अंदर की तरफ क्या है बच्चे? माला टंगी हुई है। अब माला को टांगा किसने बच्चे? इसके साइटोप्लाज्मिक थ्रेड्स ने। इस तरीके से बच्चे इसके साइटोप्लाज्मिक थ्रेड्स ने क्या कर रखा है? इसको टांग रखा है, ठीक है। इसको टांगा किसने बच्चे? साइटोप्लाज्मिक थ्रेड्स ने इसको आपस में इसको बांध रखा है ताकि ये कहां रह सके? न्यूक्लियस कहां रह सके बच्चे? सेंटर में टंगी रह सके। न्यूक्लियस क्या रखे? सेंटर में। अब देखो मैंने भी कुछ पहन रखा है गले में, देखो मैं बताऊं, यहां पे मैंने एक मैंने एक तावीज पहन रखी है, ठीक है। मैंने भी कुछ पहन रखा है गले में, सब लोग पहनते हैं कुछ ना कुछ, ठीक है, पहन रखी है। अब आपको दिख नहीं रहा, क्यों नहीं दिख रहा?
क्यों नहीं दिख रहा? मैंने पहना है तो आपको दिख क्यों नहीं रहा? मैंने इस वक्त पहन रखा है, आपको दिख क्यों नहीं रहा? क्यों? क्योंकि मैंने एक शर्ट पहनी हुई है उसके ऊपर में। मैंने क्या कर रखी है बच्चे? कवरिंग कर रखी है। उसी तरीके से बच्चे इनके ऊपर भी क्या होती है? कवरिंग होती है। इनके ऊपर पूरे के पूरी कवरिंग होती है बच्चों, जिसको हम क्या बुलाते हैं? वो आपके क्लोरोप्लास्ट की कवरिंग। पूरा रैप कर रखा है इस तरीके से, जैसे कपड़े ने मुझे बांध रखा है पूरे, उसी तरीके से इनका पूरा का पूरा बॉडी स्ट्रक्चर रैप्ड है किससे? क्लोरोप्लास्ट। इसके ऊपर ही होगा, लेकिन मैं इसके ऊपर नहीं ड्रॉ कर रहा ताकि आपको डायग्राम अच्छे से देख सके। मैं इसके यहां पे बना रहा हूं, तो इस तरीके से आपकी क्या है बच्चों, रैपिंग प्रेजेंट है, ठीक है। इस तरीके से पूरे के पूरे बॉडी पे आपका क्लोरोप्लास्ट क्या है बच्चे, रैप्ड अप है, लाइक this. ये क्या है बच्चे, आपका क्लोरोप्लास्ट की रैपिंग है, मतलब रिबन शेप में क्या है बच्चे, आपका क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है। और इस क्लोरोप्लास्ट के अंदर बच्चों कई सारे पायरेनॉइड्स होंगे। यस बेटा, इसके क्लोरोप्लास्ट के अंदर ही पायरेनॉइड्स प्रेजेंट होते हैं, द फूड स्टोरिंग ऑर्गन। इस तरीके से क्या है बच्चे, क्लोरोप्लास्ट की रिंग पूरे पे है, इसके ऊपर भी होगी इस तरीके से, लाइक this, ठीक है। पूरी बॉडी बेटा क्लोरोप्लास्ट के उससे, तभी ये ग्रीनिश कलर का एकदम काई नुमा दिखता है ये, इस तरीके से, ठीक है। पूरी तरीके से रैप्ड अप है, ठीक है, ये पूरी तरीके से रैप्ड अप है। और इसके ऊपर क्या है, इस तरीके से पायरेनॉइड्स प्रेजेंट है। इस तरीके से क्या है बच्चों, इनके ऊपर कई सारे पायरेनॉइड्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, जो कि क्या कर रहे हैं बच्चों, फूड स्टोरेज का काम कर रहे हैं। सो कुछ इस तरीके से आपका स्पायरोगैरा दिखता है, ठीक है। चलो नामकरण करना शुरू करते हैं, फटाफट से नामकरण शुरू करते हैं। तो ये क्या है बच्चे, इसकी सेल वॉल, ये आपका क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये क्या है बच्चे आपका साइटोप्लाज्म, सेंटर में वॉइड पोर्शन आपका वैक्यूल, न्यूक्लियस सेंटर में, और ये क्या है बच्चे आपके साइटोप्लाज्मिक थ्रेड्स, और ये क्या है बच्चे आपका रिबन शेप क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, और ये क्या है बच्चे आपके पास पायरेनोइड्स है। ठीक है, कुछ इस तरीके से बच्चे आपका स्पायरोगैरा दिखता है। This is how a spirogyra looks like. इस तरीके से बच्चे आपका स्पायरोगैरा क्या होता है बच्चे, प्रेजेंट होता है। क्लियर है कि नहीं सही बच्चों को? क्लियर है कि नहीं? काफी ज्यादा आसान था ये, ठीक है, काफी ज्यादा आसान है, आपको ये याद करना है। ठीक है, एक और पढ़ लेते हैं बच्चों यूलोथ्रिक्स, फटाफट से एक और डायग्राम देख लेंगे बच्चों। ठीक है, ये आखिरी होगा बेटा, एक और आपका एग्जाम्पल देख लेंगे बच्चों यूलोथ्रिक्स। ठीक है, एक और एग्जांपल देखेंगे किसका, यूलोथ्रिक्स का बच्चे। अब हम एक एग्जांपल देख लेते हैं। यूलोथ्रिक्स में बेसिकली ये भी आपका एक, ये आपका फ्रेश वाटर ग्रीन algae है, फ्रेश वाटर ग्रीन algae, ठीक है, it's a fresh water green algae, ठीक है, जो कि किसमें होता है बच्चों, अनब्रांच्ड फिलामेंटस होता है। ये कैसा है बच्चे, अनब्रांच्ड है, मतलब एक सीध में होगा, और क्या है, फिलामेंटस है। और इसको हम, उसको हमने समर एल्गा बुलाया था, तो इसको हम क्या बुलाते हैं, विंटर एल्गा। इसका शेप बड़ा यूनिक सा शेप होता है बच्चे, इसका शेप होता है बच्चे डोम की आकार में, कुछ इस तरीके से प्रेजेंट होता है। इस तरीके से बच्चों ये प्रेजेंट होता है। ठीक है, इनके पास क्या होता है बच्चे, एक हेप्ट्रॉन, ये जो बेस है बच्चे इसको हम क्या बुलाते हैं, हेप्ट्रॉन, जो कि आपका राइजॉइडल तरीके का दिखता है, ये थोड़ा सा राइजॉइडल होता है हेप्ट्रॉन्स। ठीक है, इनके पास कुछ इस तरीके से हेप्ट्रॉन्स होते हैं, बीच में लाइंस प्रेजेंट है। तो इनका जो शेप है बच्चे डोम की आकार में है, मतलब जो मस्जिदों मंदिरों के ऊपर नहीं होता गोला आकार गुंबज, ठीक है, तो ये डोम शेप्ड होते हैं, जो कि ग्रो करते हैं किससे, सेल डिवीजन के थ्रू, जो कि ग्रो कर रहे हैं बच्चों किसके, सेल डिवीजन के थ्रू क्या कर रहे हैं बच्चों, ये ग्रो करते हैं, डोम शेप होते हैं बच्चे, ठीक है, सेल डिवीजन के थ्रू ग्रो करते हैं। ठीक है, इनके पास क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है, they have chloroplast present, इनके पास भी क्लोरोप्लास्ट होता है। जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो कैसा होता है बच्चे, कॉलर शेप है। ठीक है, जो क्लोरोप्लास्ट है वो उसका शेप कैसा होता है बच्चे, कॉलर के आकार में, कॉलर शेप या हॉर्स शू शेप बुलाते हैं जिसको, जैसे घोड़े की नाल होती है ना बेटा, उस तरीके का शेप का हॉर्स शू शेप। मैंने मैं अभी कॉलर नहीं पहन रखा वरना तो दिख जाता से है, जैसे देख रहे हो ये गोला जाके ऐसे, ठीक है, गोल, इस तरीके से, कुछ इस तरीके से शेप है, ठीक है। तो ये हो गया बच्चे आपका यूलोथ्रिक्स के बारे में, ठीक है। This was all about Ulothrix, इतना ही पढ़ना है, ज्यादा नहीं पढ़ना है, ठीक है। आपको शेप जानना था, आपको क्लोरोप्लास्ट के बारे में जानना था, ठीक है। तो बच्चों आपने आज algae पूरा का पूरा पढ़ लिया, इससे ज्यादा आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। मार्क my word बच्चों, इससे ज्यादा आपको algae नहीं पढ़ना है, बस इतना काफी है आपके NEET सिलेबस के लिए। In fact more than enough है NEET सिलेबस के लिए, ठीक है। आप क्या करेंगे, क्विज करेंगे, सब बच्चों को आंसर करना है, बहुत जरूरी है, बहुत बहुत जरूरी होता है बच्चे आंसर करना, फटाफट से आंसर करेंगे। केल्प्स आर मैसिव व्हाट, ठीक है। कमेंट सेगमेंट में आंसर जरूर करेंगे, ठीक है। और अगली बार मैं नाम भी लेके आऊंगा कुछ लोगों के, ठीक है। केल्प्स आर मैसिव व्हाट। अगला, in algae the photosynthetic pigments are present on, photosynthetic pigments किसमें प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो बस आज के लेक्चर को हम यहीं पर समाप्त करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करेंगे यार, बहुत सारे बच्चे लाइक नहीं करते यार, बहुत सारे बच्चे लाइक नहीं करते और बहुत सारे बच्चों ने अब तक सब्सक्राइब भी नहीं किया यार, क्यों, किस चीज का वेट कर रहे हैं, मुहूर्त निकलेगा क्या? हाँ, फटाफट से लाइक कर दे, सब्सक्राइब करें यार जाके, लाइक एंड सब्सक्राइब बटन फटाफट से हिट करें ताकि आपका, आपका प्यार हम तक पहुंच सके। और अपने दोस्तों से शेयर करो यार ये वीडियोस को, ठीक है। अपने दोस्तों को जाके शेयर करो, दिखाओ Padhle NEET पे हो रही है फ्री में आपकी NEET की पढ़ाई, वो भी बेस्ट क्वालिटी में, ठीक है बच्चों लोग। तो मैं आपका टीचर सलमान अनवर खान आप सभी से अलविदा लेता हूं। Thank you students, bye bye.